Hey guys, welcome to BeinG Teacher. मैं अंकिता अवस्थी। इस वीडियो में आपको b.ed 2nd year का जो पेपर नंबर सेकंड है, Curriculum Development and Assessment, मतलब पाठ्यक्रम विकास एवं आकलन, उनसे रिलेटेड हमारे जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके बारे में डिस्कस करने वाली हूँ। टॉपिक के अंतर्गत मैं क्या आपको बताऊंगी, स्टेटमेंट्स बताऊंगी, डेफिनेशंस बताऊंगी, कौन सा आयोग कब हुआ है और कौन सी अवधारणा कब दी गई है, किस सन में कौन सी बात कही गई है, किसने क्या स्टेटमेंट दिया है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं से रिलेटेड हमारे क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे एग्जाम में। तो इन सबको आप अच्छे से समझिए। अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जो आपको समझ में नहीं आ रही है उसके लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। वीडियो कैसा लगता है आपको उसके लिए आप फीडबैक भी शेयर करिए, जिससे कि हम लोग का जो मोटिवेशन लेवल है वो और भी बढ़ पाए, क्योंकि आप लोग जब कमेंट करते हैं तो उससे हम लोग काफ़ी मोटिवेट होते हैं। ठीक है, अब ये जो वीडियो है ये वीडियो नंबर थ्री है। इसके पहले मैंने आपको दो वीडियोस देख रख, दे रखे हैं, तो उनको आप देख लीजिएगा हमारे Playlist से, वहाँ पर आपको दोनों वीडियोस मिल जाएंगे। और इसका अब लास्ट हमारा पार्ट जो होगा वो पार्ट नंबर फोर होगा। इसमें मैंने छः जो चैप्टर हैं उनको कवर किया है और जो लास्ट वीडियो होएगा वो भी कल तक आ जाएगा, कल, कल या फिर आज शाम में आ जाएगा, तो उसकी आप टेंशन मत लीजिए। तो बस मतलब जो पार्ट फोर है बस इसमें आपका ये सेकंड पेपर पूरा कवर हो जाता है। और ये सेकंड पेपर के अगर आपने चारों ये वीडियोस देख लिए हैं तो मैं आपको पक्का डेफिनेटली बता रही हूँ आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि जो भी हमारे इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, जो भी हमारे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट आयोग हैं, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे लगी है, इवन मैंने और भी कुछ अनइम्पॉर्टेंट भी चीज़ें, मतलब जो मुझे नहीं भी लगा कि ये इंपॉर्टेंट है, उनको भी करके थोड़ा थोड़ा मैंने बता दिया है, जिससे कि अगर क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन नहीं पता कहाँ से पूछा जाए, पहली बार क्वेश्चन पेपर बन रहा है, ठीक है, तो इस वजह से जो भी मैं आपको चीज़ बता रही हूँ, क्योंकि देखिए इतना लंबा कुछ मैं चैप्टर से बताती नहीं हूँ कि हर एक चीज़ बताऊँ, क्योंकि उसमें क्या चीज़ें लिखी होती हैं, जो स्टूडेंट होता है, स्टूडेंट किस तरह से उसकी स्टडी चलती है, स्कूल में किस हिसाब से वो अपना प्रदर्शन करता है, वो किस हिसाब से अपना परफॉर्मेंस देता है, शिक्षक किस हिसाब से स्टूडेंट के साथ व्यवहारिक काम करते हैं या फिर किस हिसाब से शिक्षण प्रक्रिया करते हैं। देखिए इन सब के बारे में आपको पता है, कंप्यूटर से रिलेटेड भी चीज़ें आपको ऑलमोस्ट पता ही हैं। तो जो चीज़ें हमें नहीं पता है, जो चीज़ें हमारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो हमारे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, क्यों ना हम उन्हीं पर ध्यान दें, फालतू की चीज़ों पर हमें क्यों ध्यान देना है। इसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी होती हैं, इतनी लंबी लंबी चीज़ें हम लोगों के लिए, क्योंकि देखिए रिटर्न नहीं आ रहा है ना, ऑब्जेक्टिव आ रहे हैं, तो ऑब्जेक्टिव आ रहे हैं तो उसमें जो हम आपको इंपॉर्टेंट बता रहे हैं बस आपको वो चीज़ देखनी है। देखिए आपका एग्जाम होएगा तो मेरा कुछ ऐसा अच्छा थोड़ी ना होएगा, मेरे लिए अच्छा क्या होएगा कि आपका एग्जाम अगर अच्छा हो गया है तो हमें बहुत खुशी होएगी, है ना। मुझे क्या ही मिल जाएगा आपका एग्जाम अच्छा होगा, बट वो एक अलग होती है फीलिंग कि हाँ हमारे लेक्चर जो हैं आप लोगों ने देखे हैं और हमारे लेक्चर आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हुए हैं, तो हम लोग उससे मोटिवेट होएंगे तो और भी आपको अच्छी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, तो इसके लिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा, नए हैं तो कमेंट शेयर सॉरी सब्सक्राइब भी करिएगा और प्लीज़ कमेंट भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है, तो लास्ट वीडियो इसका फोर्थ नंबर होने वाला है, मतलब पार्ट फोर होने वाला है, ये पार्ट नंबर थ्री है, उसमें भी छः चैप्टर हैं। और जो ये लास्ट वाला मैं आपको पार्ट दूंगी फोर्थ पार्ट फोर, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है क्योंकि उसमें सांख्यिकी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जो मैथ्स से रिलेटेड मीन मीडियन मोड होता है उनसे रिलेटेड भी क्वेश्चंस हैं काफ़ी सारे, तो वो कैसे करने हैं बहुत ईजी आपको तरीका बताऊंगी, तो उसके लिए आप बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। आप बिल्कुल फटाफट से चुटकियों में सवाल लगा के आएंगे, जो लोग सवाल से इतना घबराते हैं, मैथ से इतना घबराते हैं, ठीक है। बहुत ईजीस्ट तरह से आपको मैं आपको बिल्कुल टेक्निक्स बता दूंगी जिस हिसाब से आप सारे क्वेश्चन अच्छे से करके आ जाएंगे। आपको लगेगा ही नहीं कि अरे यार ये तो बड़ी मै, ये मैथ है, आप सोचेंगे अरे ये मैथ है, क्योंकि काफ़ी लोग मैथ से बहुत डरते हैं। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, आगे कई तरह के क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो आगे वाला वीडियो भी आप कंटिन्यू देखिएगा, ठीक है। तो चलिए काफ़ी देर हो गई बात, अब हम शुरू करते हैं अपने टॉपिक से। टॉपिक नंबर थर्टीन, पहले पिछले वीडियो में मैंने आपको ट्वेल्व चैप्टर्स कंप्लीट करवा दिए थे। चैप्टर नंबर थर्टीन है, कौन सा है? पाठ्यचर्या के विकास में पाठ्यचर्या समर्थित सामग्री की भूमिका, मतलब role of curriculum support material in curriculum development. इसमें सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, इसमें आपको ये लाइन पढ़नी है जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। हमें जानना है एक बार, कोई ज़रूरी नहीं है ये एग्जाम में पूछा ही जाए, बट हमें एक बार जानना है, क्योंकि अगर हमें ये पता चल गया कि एक्चुअल में जो हमारा पाठ्यचर्या है, जो करिकुलम है, उसका कैसा डेवलपमेंट है, जो हमारी सामग्री की भूमिका है, मतलब जो रोल ऑफ करिकुलम है ये किस हिसाब से काम करता है, उसका क्या भूमिका है, तो ये सारी चीज़ें अगर हमें पता चल जाएंगी तो क्या पता हम लोग और भी क्वेश्चंस के आंसर दे पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि पाठ्यचर्या नियोजन एक बहुत ही व्यापक प्रक्रिया है, लेकिन पाठ्यचर्या सुधार तो केवल पुस्तक बदलने तक ही सीमित होकर रह जाता है। ओके, अब पाठ्यचर्या क्या है ये चीज़ मैंने आपको बता रखी है। पाठ्यचर्या से रिलेटेड मैंने डेफिनेशंस बता रही हैं, रखी हैं। अगर आप चाहें तो एक डेफिनेशन प्लीज़ नीचे लिख दीजिए, किसके द्वारा दी गई है ये लिखिएगा और क्या डेफिनेशन है ये लिख दीजिएगा, जो भी आपको याद है अभी में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या हमारा इंपॉर्टेंट हो सकता है, जो अधिगम संसाधन का विकास है, मतलब डेवलपमेंट ऑफ लर्निंग सोर्सेज है। देखिए इसमें कई सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि जो अधिगम संस्था संसाधन है इसके अंतर्गत जो करिकुलम है इसके डेवलपमेंट के लिए कई तरह के पाठ्य पुस्तक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आज के दृष्टिकोण में अगर देखा जाए तो काफ़ी परिवर्तन आया हुआ है, पहले के अपेक्षा काफ़ी परिवर्तन आ रखा है, है ना। तो बस वही सारी चीज़ें इसमें बता रखी हैं कि पहले क्या होता था, बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो डेवलप नहीं थी, अब ऐसा है कि डेवलप भी हैं, हम लोग को सूचना दूसरे तक अगर पहुंचानी है तो उसके लिए हम लोग के पास इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं जो हम लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं, हम लोग को ऑलरेडी पता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है, हमें मेनली वो पढ़, पढ़, पढ़ना है क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। जो भी मैं आपको बता रही हूँ प्लीज़ आप ध्यान से समझिए। इसमें लिखा हुआ है कि कला जैसे विषयों के लिए कार्य पुस्तिकाएं मतलब वर्क बुक्स मुख्य कक्षा सामग्री के रूप में काम करती हैं। ओके, नेक्स्ट में क्या हो जाएगा कि जो मानचित्रावली होती हैं उनको भी पृथ्वी के बारे में बच्चों की जानकारी बढ़ाने में ऐसी ही भूमिका होती है, चाहे पृथ्वी को प्राकृतिक आवास के रूप में देखें या मानवीय आवास के रूप में देखें। अब यहाँ पे क्या याद रखना है आपको, ये चीज़ याद रखनी है, सॉरी आपको ये नाम याद रखना है, मानचित्रावली जो है, इसको भी पृथ्वी के बारे में बच्चों की जानकारी बढ़ाने में ऐसी ही भूमिका होती है, चाहे पृथ्वी को प्राकृतिक आवास के रूप में देखें या फिर मानवीय आवास के रूप में देखें। तो आपसे क्वेश्चन किस हिसाब से पूछा जा सकता है जिसमें आपको ये आंसर लिखना होगा मानचित्रावलियों का, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से समझना है। नेक्स्ट में है कि शिक्षकों के लिए मार्गदर्शिकाएं और संसाधन भी उतने ही जरूरी हैं जितनी पाठ्यपुस्तकें। ये मैंने आपको इसलिए इसमें बता दिया क्योंकि इनसे रिलेटेड हमने क्वेश्चन आपको बताया था। मार्गदर्शिकाएं और संसाधन किसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जितना ही उनके लिए जो पाठ्य पुस्तक होते हैं वो ज़रूरी होती हैं। तो शिक्षक जो होते हैं, हमारे टीचर्स जो होते हैं उनके लिए। अब देखें नेक्स्ट है कि बहुश्रेणीय कक्षा जो होती हैं, बहुक्षमता जो होता है, उसको उन पाठ्य पुस्तकों के उपयोग से हटने की ज़रूरत है जो एकल श्रेणी कक्षाओं के लिए बनाई जाती है। ठीक, जो एकल श्रेणी श्रेणी की जो कक्षाएं होती हैं, इनकी पाठ्य पुस्तकें इस मान्यता पर आधारित होती हैं कि शिक्षक सभी बच्चों को एक साथ ही संबोधित करेगा, सभी बच्चों का स्तर एक ही है और उनसे एक ही तरह की उम्मीदें की जाएंगी। ये इसका जो स्टेटमेंट यहाँ पे इतना लिखा हुआ है, इनसे एक या दो तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आपको बस ये नॉलेज होनी चाहिए, वैसे भी आपको पता होगा बट एक बार इसको पढ़ लीजिए क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है, हमें कहीं से नहीं पता कि क्या पूछ लिया जाए, किस तरह का पूछ लिया जाए। नेक्स्ट है कि स्कूल पुस्तकालय की संकल्प, देखिए आप अपना एफर्ट्स डालेंगे, जब आप अपनी मेहनत करेंगे तो मेहनत कभी ना कभी रंग लाती है। आप मेहनत कर लीजिए, आप लेक्चर देख लीजिए, आप हैंड रिटन नोट्स बना लीजिए, क्या ही जा रहा है उसमें। आप मेहनत करेंगे तो आगे उसका फल, देखिए आपने जरा से भी मेहनत करी है ना तो उसका फल जरूर से मिलता है। तो आप मेहनत जितनी करेंगे उस हिसाब से आपको उतना फल मिलेगा। लिखा हुआ है कि जो स्कूल पुस्तकालय है इसकी संकल्पना एक ऐसे बौद्धिक स्थल के रूप में की जानी चाहिए जहां जो शिक्षक है, विद्यार्थी है और निकटस्थ समुदाय है, इसके लोग ज्ञान के गहरे अर्थों की कल्पनाशीलता की तलाश में आए। इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है हमारा कि राजा राम मोहन राय, राय लाइब्रेरी जो फाउंडेशन है, राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन को अतिरिक्त संसाधन उपलब्ध करवाए जा सकते हैं कि वह स्कूली पुस्तकालयों के नेटवर्क की संकल्पना में एक संयोजक संस्था की तरह काम करें और नेटवर्क बन जाने के बाद उसके रखरखाव पर भी ध्यान दें। ये इंपॉर्टेंट है आपका मोस्ट वाला, आप टिक कर लीजिए या फिर आप लिख लीजिए। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि साप्ताहिक और पाक्षिक चक्रों में धरोहर शिल्प को करघे, कैंची, कढ़ाई में कढ़ाई के फ्रेम, खराद इत्यादि की जरूरत होती है। इंपॉर्टेंट है, साप्ताहिक और जो पाक्षिक चक्र होते हैं इसमें जो धरोहर शिल्प होती हैं इनको करघा जो होता है, कैंची होती है, कढ़ाई का जो फ्रेम होता है, खराद होती है, इन सब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो पूछा जा सकता है कि साप्ताहिक और पाक्षिक चक्रों में धरोहर शिल्प को किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, क्या पता ये सारे लिखे हों और क्या पता इसमें से एक या दो लिखे हों और अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस दे दिए जाएं। तो आपको ये इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है।
नेक्स्ट हमारा है बहुलता और वैकल्पिक सामग्रियों की आवश्यकता। इसमें क्या है, भारतीय समाज की बाहुल्यवादी और विविध प्रकृति निश्चित रूप से यह मांग करती है कि न केवल विविध प्रकार की पाठ्यपुस्तकें छापी जाएं, बल्कि अन्य सामग्री भी तैयार की जाए ताकि बच्चों की रचनात्मक सहभागिता और रुचियों का इस तरह विकास हो सके कि उसके उनके अधिगम में बढ़ोतरी हो। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो भारतीय समाज है इसकी बाहुल्यवादी और विविध प्रकृति निश्चित रूप से ये मांग करती है। क्या मांग करती है? ये मांग करती है। ये इसको आप याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहे हैं और ज़्यादा। 1953 में माध्यमिक शिक्षा आयोग जो है इसकी रपट ने, जो इसकी रिपोर्ट्स मतलब जो रपट होती है, रपट लिखवा जाती है, आपको पता होगा ना रपट क्या होता है, तो इसने पाठ्य पुस्तकों की कमियों को दूर करने संबंधी कई सुझाव दिए। किसने? 1953 में माध्यमिक शिक्षा आयोग ने पाठ्य पुस्तकों की जो कमियां हैं उनको दूर करने के कई तरह के सुझाव दिए। उसमें किस बात पर जोर दिया गया था कि किसी विषय के अध्ययन के लिए केवल एक पाठ्यपुस्तक का प्रावधान नहीं होना चाहिए, बल्कि दिए गए मानकों के अनुसार कई पुस्तकें प्रस्तावित होनी चाहिए और विकल्प चुनने की छूट स्कूल को मिलनी चाहिए। ओके, इतना समझ में आ गया। अब क्या कहता है कोठारी आयोग? कोठारी आयोग ने इसी पर जोर देते हुए कहा कि जो पाठ्यचर्या है इसका पुनर्निरीक्षण तदर्थ प्रकृति का रहा है और इसे राज्य स्तर पर तैयार किया जाता रहा है। किसको? जो पाठ्यचर्या है इसका पुनर्निरीक्षण तदर्थ स्तर पर प्रकृति का रहा है और इसी को राज्य स्तर पर तैयार किया जाता ज, किया जाता रहा है, जिसे सभी स्कूलों में एक समान रूप से लागू कर दिया जाता है। ओके, तो ये आप इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखेंगे क्योंकि यहाँ पर कोठारी आयोग आ गया है और यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा आयोग 1953 में माध्यमिक शिक्षा आयोग ने जो कहा ये चीज़ भी आ गई है, तो आपको ये दोनों के स्टेटमेंट्स याद रखने हैं। अब हमारा आता है कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में विज्ञान शिक्षण के लिए प्रयोगशालाओं की बात एक महत्वपूर्ण हिस्से के रूप में की जा रही की जाती रही है, लेकिन वे अभी भी उस पैमाने पर उपलब्ध नहीं हैं जिस पैमाने पर उनकी आवश्यकता और जैसा विज्ञान के पाठ्यक्रम में अपेक्षित है। मतलब जो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूल हैं, इसीलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हो जाता है क्योंकि इनसे रिलेटेड भी हमने कई तरह के आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बताए हैं। ओके, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है कि शिक्षक एक प्रकार, शिक्षक जो है ये इस प्रकार की परियोजनाएं, गतिविधियां, चाहे वे पाठ्य पुस्तकों से संबंध रखती हों या नहीं, तैयार करें कि विद्यार्थी जो हैं उनको स्वयं कुछ करने रचने का अवसर मिले। मतलब जो शिक्षक हैं वो क्या करें, जैसे हमारे स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए कुछ नई नई चीज़ें तैयार करें जिससे कि उनको खुद एक इंटरेस्ट जगे कि हाँ वो खुद से ये चीज़ को करें, कि हाँ मैं ये खुद से चीज़ को करूँगा, ये जो सर ने चीज़ दी है या मैम ने चीज़ दी है इसको मैं खुद से ट्राई करूँगा। तो शिक्षक को ये सारी चीज़ें करनी चाहिए, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। अब समय में क्या आता है? समय में सबसे पहले याद रखेंगे कि जो स्कूल का वार्षिक कैलेंडर होता है ये आजकल राज्य स्तर पर तय होता है। मतलब जो प्रेजेंट में जो ये वार्षिक कैलेंडर स्कूल में पाया जाता है वो राज्य स्तर पर पाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। पहले भी इस संबंध में सुझाव आते रहे हैं कि वार्षिक कैलेंडर को कुछ अधिक विकेंद्रीकृत किया जाए ताकि वह स्थानीय मौसम और त्योहारों के मुताबिक हो सके। मतलब जो स्कूल का हमारा कैलेंडर होता है वो काफ़ी डिफरेंट होता है जो हमारे घर में कैलेंडर होता है। आया समझ? स्कूल के अकॉर्डिंग उसमें होता है। अच्छा, आपको ये तो पता होगा अप्रैल जो है उसमें नया साल मनाया जाता है, कहीं ऐसा आप, आप बताइए अप्रैल जो है कि कहाँ माना जाता है अप्रैल को नया साल, आप बताइए। और ये कौन सा टाइम था, कब का टाइम था, और इसके बारे में आप पूरी चीज़ लिखिए अगर आपको पता है तो, कि अप्रैल जो है ये नया साल होता है किसके लिए और इस, इससे रिलेटेड क्या चीज़ है, क्या संबंध है, किससे संबंध है, अगर आपको पता है तो लिखिएगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से जो स्कूल होता है, जो कॉलेज होता है, वहाँ पे कैलेंडर अलग होता है घर के हिसाब से। अब इस प्रकार के कैलेंडर को जिला स्तर पर विकेंद्रीकृत किया जा सकता है और जिला पंचायत की मदद से बनाया जा सकता है। आया समझ? अब इसमें क्या है कि विभिन्न प्रकार के पाठ्य पुस्तकों, बाल साहित्य और शिक्षक जो हस्त पुस्तिका मूल्यांकन है, मतलब evolution of various sample of text books, children literature and teacher hand books. इसका है कि जो आधुनिक शिक्षा प्रणाली है इसमें पाठ्यचर्चा, पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम के पश्चात शिक्षक और विद्यालयों के लिए पाठ्यपुस्तकें अधिगम का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है। ये एक लाइन बन गई आपकी। फिर दूसरी लाइन बनती है कि पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तक के परस्पर एक दूसरे के संबंध होते हैं। दूसरी लाइन बन गई, यहाँ पर ये एक है, ये दूसरी लाइन बन गई। फिर तीसरी लाइन क्या है हमारी, थर्ड लाइन कहती है कि पाठ्यचर्या की वास्तविक रूपरेखा को पाठ्यक्रम के द्वारा एवं पाठ्यक्रम की वास्तविक रूपरेखा को पाठ्यपुस्तक द्वारा ही विस्तार प्राप्त होता है। ये हो गई हमारी थर्ड लाइन। यहाँ से शुरू होती है फोर्थ लाइन कि जो पाठ्य पुस्तक है, पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से किसी विषय विशेष का संगठित ज्ञान एक स्थान पर प्राप्त किया जा सकता है। तो ये हो गई हमारी फोर्थ लाइन। इन फोर्थ लाइनों में से हमारे क्वेश्चंस पुटअप हो सकते हैं, तो आपको हर एक चीज इसमें ध्यान से पढ़नी है। ओके, नेक्स्ट लिखा हुआ है कि जो आधुनिक शिक्षा प्रणाली है इसमें पाठ्य पुस्तकों का महत्व सर्वविदित होता है। किसमें सर्वविदित होता है पाठ्य पुस्तकों का महत्व? आधुनिक शिक्षा प्रणाली में। Most important point. अब हम इसमें आते हैं, इसमें किसने क्या स्टेटमेंट दिया है किसके बारे में, ये चीज़ आपको पढ़नी है। देखिए जो पाठ्य पुस्तक है इसका अर्थ क्या है, मीनिंग ऑफ टेक्स्ट बुक, आप एक लाइन में पढ़िए कि किसी विषय को, मतलब कोई ऐसा सब्जेक्ट है किसके, कि किसी विषय को, किसी सब्जेक्ट के ज्ञान को जब एक स्थान पर पुस्तक के रूप में संगठित ढंग से प्रस्तुत किया जाता है तो उसे हम पाठ्य पुस्तक की संज्ञा दे देते हैं। ये यहाँ पे डेफिनेशन लिखी गई है, ये यहाँ पे मीनिंग लिखी गई है। अब हैरोलिकर मतलब अब हम देख लेते हैं जो हमारे वैज्ञानिक लोग हैं, जो हमारे विद्वान लोग हैं, उनके द्वारा क्या स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और किसके द्वारा कौन सा स्टेटमेंट दिया गया है, ये आप फटाफट से जल्दी से कॉपी पर निकालिए और नोट डाउन करिए और जहाँ पे भी आप सोते हैं वहाँ पे उसको चिपका लीजिए, उसको ज़रूर से जहाँ पढ़ते हैं वहाँ पे उसको पेस्ट कर लीजिए, जिससे कि आप वो सारी डेफिनेशंस को याद रखें। देखिए आपको एक ईजी तरीका बता रही हूँ, आपको क्या करना है, जो आयोग है जिनसे आपको पक्का पक्का से पता है कि क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो भी हमारे सन से रिलेटेड, जो हमारे ईयर से रिलेटेड हमारे जो पॉइंट्स आते हैं, उनको आप एक पोस्ट पेज पे नोट कर लीजिए, ठीक है, कि किस सन में कौन सी बात कही गई, जो स्टेटमेंट्स है उनको आपको एक पेज पे नोट करना है और इन सबको क्या कर लेना है, आपको सब्जेक्ट वाइज और टॉपिक वाइज लिख लेना है वहाँ पे कि कौन सा टॉपिक में कौन सा स्टेटमेंट कहा गया है। उसके बाद उसको आपको वॉल पे पेस्ट कर देना है, जिससे कि आप अगर क्या होता है ना, अगर आप बाहर भी जाते हैं तो या तो फिर पेज आप अपने बैग जेब में रख लीजिए, जिससे कि क्या हो जाएगा, पॉकेट में अगर रखा रहेगा तो इनकेस अगर आप बाहर कहीं इधर उधर गए, अपना एक बार निकाल के पढ़ लो, बहुत ईजी तरीका है, एक बार निकाल के पढ़ लो, कम से कम एक दो बार पढ़ोगे तो दिमाग में तो आ ही जाएगा ना। अगर नहीं तो आप अपने घर पे रहते हैं तो उसको पेस्ट कर लीजिए, जिससे कि आप इधर उधर से निकलेंगे भी तब भी दिमाग एक बार चला जाता है कि हाँ ये चीज़ चिपकी थी यहाँ पे, ये चीज़ हमारी पेस्ट थी, तो हमें ये चीज़ यहाँ पे मैंने लिख के रखी थी, यहाँ पे चिपकाई थी, ये चीज़ इसमें लिखी हुई थी, है ना। तो ये चीज़ें दिमाग में रहती हैं। तो ये चीज़ आप एक बार करिए, आपको बेनिफिट मिलेगा ज़रूर से, क्योंकि मैं खुद से ये चीज़ करती हूँ और मुझे काफ़ी बेनिफिट मिलता है। कहीं से भी आ रही हूँ, अगर वो सामने लगा हुआ है, सामने नज़र पड़ती है, तो हम एक बार उसको देखते ज़रूर से हैं, क्योंकि एग्जाम्स आ रहे हैं तो आपको तो ज़रूर ही देखना होगा, तो आप उसको ज़रूर से कॉपी पेस्ट कर लीजिए और आइडिया कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता देना जी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम इनके किन के अनुसार बोला गया है। सबसे पहले एक मिनट, बोला गया है हैरोलिकर के अनुसार। हमारे स्टूडेंट्स बहुत अच्छे हैं, फटाफट से कमेंट कर देते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। हैरोलिकर जो है, मस्का नहीं लगा रही हूँ, अच्छा सही में बोल रही हूँ, ठीक है। हैरोलिकर जो है इनके अनुसार क्या बोला गया है कि जो पाठ्य पुस्तक है, पाठ्य पुस्तक ज्ञान, आदतों, भावनाओं, क्रियाओं तथा प्रवृत्तियों का संपूर्ण योग है। क्या है? जो पाठ्य पुस्तक है ये हमारे ज्ञान है, आदतें हैं, भावनाएं हैं, क्रियाएं हैं और प्रवृत्ति हैं, इनका संपूर्ण योग है। हॉलक्वेस्ट क्या कहते हैं? हॉलक्वेस्ट बोलते हैं कि जो पाठ्य पुस्तक है यह शिक्षक अभिप्रायों के लिए व्यवस्थित प्रजातीय चिंतन का एक अभिलेख है। जो पाठ्यपुस्तक है, ये जो अभिप्राय है, शिक्षण अभिप्राय है, इसके लिए एक व्यवस्थित, व्यवस्थित प्रजातीय चिंतन का एक अभिलेख है। किसने कहा ये? हॉलक्वेस्ट ने कहा। कुछ आप ट्रिक बना करके भी याद कर सकते हैं, आप लोग काफ़ी माइंडेड हैं, आप लोग ट्रिक बना लीजिएगा, मुझे भी बता दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे ट्रिक्स यार नहीं समझ आती हैं, प्रॉब्लम बस इतनी सी है। लेकिन हाँ, मैं क्वेश्चंस जो है हमारे जो आएंगे, अगला वीडियो आएगा उसमें क्वेश्चंस बहुत ट्रिक से बता दूंगी, आप बहुत अच्छे से याद कर लेंगे, ठीक है।
इसमें लैंज फिर कहते हैं, लैंज ये कहते हैं कि ये अध्ययन क्षेत्र की किसी शाखा की एक प्रमाणित पुस्तक होती है। किसने कहा? लैंज ने। डगलस ने बोला कि अध्यापकों के बहुमत ने अंतिम विश्लेषण के आधार पर पाठ्यपुस्तक को वे क्या और किस प्रकार बढ़ाएंगे इसकी आधारशिला माना है। किसने? डगलस ने। लास्ट में बेकन कहते हैं कि पाठ्यपुस्तक कक्षा प्रयोग के लिए विशेषज्ञों द्वारा सावधानी से तैयार की जाती है और ये शिक्षण युक्तियों से भी सुसज्जित होती है। चलिए रिवाइज करते हैं फटाफट से। देखिए, हैरोलिकर ने पहले बोला, हैरोलिकर आए, उन्होंने क्या बोल दिया? उन्होंने बोला कि जो ज्ञान होती हैं, जो हैबिट्स होती हैं, जो इमोशंस होते हैं, जो भी हम क्रिएटिविटी करते हैं, जो भी हमारी मतलब ये सारी जो चीज़ें होती हैं, इनको हम जोड़ दें तो हमारा बन जाता है पाठ्य पुस्तक। क्या बन जाता है? पाठ्य पुस्तक। किसने कह दिया? हैरोलिकर ने। उसके बाद हैरोलिकर खड़े हुए थे वहां पे, उसके बाद पी, पीछे से कौन आ गया? हॉल क्वेस्ट जी आ गए। उन्होंने क्या कह दिया? उन्होंने कहा कि आपकी तो बात चलिए सही है, लेकिन हम अगर इसकी डेफिनेशन देंगे तो क्या देंगे? ये देंगे कि जो पाठ्य पुस्तक है ये शिक्षण अभिप्रायों के लिए एक व्यवस्थित प्रजातीय चिंतन का सब्जेक्ट है। एक हम चिंतन का अभिलेख ले लेते हैं, जो हमारा ये पाठ्यपुस्तक है ये एक चिंतन का अभिलेख है। किसने कह दिया? ये कह दिया हॉलक्वेस्ट ने। हॉलक्वेस्ट इस हिसाब से याद कर लीजिए कि हॉलक्वेस्ट हॉल में बैठे हुए थे और उन्होंने ये बात कह डाली। ठीक, लैंज क्या कहते हैं? लैंज आते हैं उसके बाद कहते हैं कि आप दोनों तो सही है, हैरोलिकर और हॉलक्वेस्ट। हैरोलिकर ने पूरा क्या कर दिया? मिक्स कर दिया, योग कर दिया। हैरोलिकर के जो ज्ञान था, आदत थी, उन सब का योग बता दिया किसको? पाठ्यपुस्तक को। हॉलक्वेस्ट हॉल में बैठे हुए थे, सारी चीजें देखी कि हॉल में कैसे क्या होगा, तो वो चिंता करने लग गए। तो बस इस हिसाब से याद करिए कि शिक्षण अभिप्रायों के लिए व्यवस्थित प्रजातीय चिंतन का एक अभिलेख है पाठ्य पुस्तक। उसके बाद लैंज आए, लैंज ने बोला कि ये अध्ययन क्षेत्र जो हमारा पढ़ाई का क्षेत्र होता है उसकी किसी ब्रांच की एक प्रमाणित पुस्तक होती है। लैंज तो भाई लैंज है, उन्होंने बोल दिया कि जो हम स्टडी करते हैं, जिस क्षेत्र में करते हैं, जो अध्ययन क्षेत्र होता है उसकी कोई ब्रांच होती, कोई शाखा होती, उसकी एक प्रमाणित पुस्तक है। कौन? पाठ्य पुस्तक। लैंज ने तो बोल दिया, उन्होंने ये चीज पाठ्य पुस्तक कर दिया लॉन्च, ओके, तो हमारे लैंज ने बोल दिया। अब डगलस जी क्या बोलते हैं? उन्होंने बोला कि अध्यापक जो होते हैं उनके बहुमत, मतलब अध्यापक का जो बहुमत होता है उसने अंतिम विश्लेषण के आधार पर पाठ्य पुस्तक को वे क्या और किस प्रकार बढ़ाएंगे इसकी आधारशिला मान लिया। इन्होंने क्या कह दिया? डगलस ने ये चीज कह दी। उसके बाद बेकन आए।
बेकन भी आ गए और उन्होंने भी बोल दिया कि पाठ्य पुस्तक कक्षा प्रयोग के लिए जो विशेषज्ञ होते हैं, जो हमारे विद्वान होते हैं, उनके द्वारा सावधानी से तैयार की जाती है। आप लोग ऐसे ऐसे फटाफट से बोल रहे हैं, ऐसे थोड़ी ना होता है। बेकन भाई बेकन है, उन्होंने कह दिया कि पाठ्य पुस्तक कक्षा प्रयोग के लिए विशेषज्ञों द्वारा सावधानी से तैयारी उसकी करी जाती है। ये शिक्षण युक्तियों से भी सुसज्जित होती है। अब सावधानी से भाई तैयारी करोगे तो भाई उसमें सुसज्जित साज सज्जा तो होएगी ही। तो बस इस हिसाब से याद रखिए कि ये शिक्षण युक्तियों से भी सुसज्जित होती है। तो ये किसने कह दिया? ये बेकन ने कह दिया। बेकन ने सारी चीज़ें पका दी, बेकन ही नहीं ये सारी चीज़ें बोल दी। समझ आया? एक बार से आप रिवाइज करिएगा इस हिसाब से बना बना के, तो आप पक्का से दिमाग में रहेंगी चीज़ें। अब देखिए क्या हमारा आता है, historical background of text books. तो इसमें क्या है, मानव सभ्यता जो है इंपॉर्टेंट है। मानव सभ्यता जो है इसके प्रारंभ में ज्ञान मौखिक रूप से दिया जाता था। आपको याद होगा अगर, तो ये मैंने आपको ऑप्शन में बताया था कि मानव सभ्यता में प्रारंभ में जो ज्ञान है वो किस रूप में दिया जाता था। उसमें लिखा हुआ था रिटन मौखिक या फिर रिटन मौखिक दोनों, मतलब लिखित या मौखिक या फिर लिखित मौखिक दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप टिक करके, मैंने टिक कराया था मौखिक, ठीक है, आपको भी अब पता होगा। फिर है ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट क्या लिखा है कि लिखने की कला का विकास लगभग 6000 वर्ष पहले हुआ। जो हमारा ये रिटर्न वर्क है इसका जो विकास हुआ ये लगभग 6000 वर्ष पहले हो गया था, ठीक। थर्ड पॉइंट क्या है कि इससे पहले ज्ञान को कंठस्थ रख करने की ही व्यवस्था थी। जो वैदिक काल है इसमें भी वेदों के श्लोकों को गुरु द्वारा शिष्यों को कंठस्थ कराया जाता था। क्या? वैदिक काल में। इसमें लिखा हुआ है कि पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर पाठ्य पुस्तकों के विकास का इतिहास 16वीं शताब्दी से प्रारंभ होता है। सर्वप्रथम कमेनियस 1592 से 1670, इन्होंने देखिए कमेनियस ने क्या कहा, इन्होंने भाषा शिक्षण की पाठ्य पुस्तक लिखी। सबसे पहले किसने पुस्तक लिखी भाषा शिक्षण की? कमेनियस ने। पाठ्य पुस्तक की बात हो रही है ना यहाँ पे, टेक्स्ट बुक की बात हो रही है ना यहाँ पे। तो हमारे जो कमेनियस थे इन्हों ये 1592 से 1670 में इन्होंने भाषा शिक्षण की पाठ्य पुस्तक लिखी थी सबसे पहले, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक। नीचे क्या हमने आपको बताया है कि जो नाइनटीन्थ वाली हमारी शताब्दी थी, नाइनटीन्थवीं शताब्दी में फ्रोबेल, डीवी, महात्मा गांधी, इन्होंने पुस्तकीय ज्ञान का विरोध किया और अनुभव केंद्रित और क्रिया प्रधान शिक्षा पर बल दिया। मतलब इन्होंने बोला कि जो हमारे बुक्स का नॉलेज होता है इस पे विरोध कर दिया। मतलब ये क्या ही है, जो हमारा अनुभव, मतलब हम जो एक फील करते हैं, जो हम अगर सामने अगर कोई बता रहा है उसको हम अनुभव करते हैं, अगर हम वो चीज़ करते हैं तो उसको जो अनुभव मिलता है, क्रिया प्रधान शिक्षा पर बल दिया। मतलब जो भी हम करते हैं और जिससे हम सीखते हैं, इन दोनों पर किसने बल दिया था? फ्रोबेल ने, डीवी ने और महात्मा गांधी ने। कब दिया था? नाइनटीनवीं शताब्दी में। समझ आया? कैसा लग रहा है आप बताइएगा, इंटरेस्ट आ रहा है, बोर तो नहीं हो रहे?
अब देखिए यहाँ पे लिखा है कि हमारे देश में राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और परिषद प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी जो है ये नई दिल्ली द्वारा भी इस क्षेत्र में कार्य किया जा रहा है। अब एनसीईआरटी नई दिल्ली लिखा तो आप इससे रिलेट करके भी याद कर सकते हैं एनसीईआरटी का जो हमारा हेडक्वार्टर। अब यहाँ पे क्या आएगा, need and importance of text books. अभी तो हमने टेक्स्ट बुक के बारे में बोला कि किसने क्या स्टेटमेंट दिया, उसका क्या हमारा इवोल्यूशन वगैरह था, इन सब के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे कि नीड और इम्पोर्टेंस क्या है कि जो हमारी जो पाठ्यपुस्तक है उसका हमारे लाइफ में आवश्यकता क्या है, उसका हमारी इंपॉर्टेंस क्या है, उसकी हमारी नीड क्या है। ठीक है, यहाँ पे पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट है कि जो क्रॉनबैक हैं, क्रॉनबैक ने बोला कि अमेरिका में आज के शैक्षिक चित्र का केंद्र बिंदु पाठ्यपुस्तक है। जो आज का हमारा शैक्षिक चित्र है उसका जो हमारा केंद्र बिंदु है वह पाठ्यपुस्तक है। इसका विद्यालय में महत्वपूर्ण स्थान है। इसका अतीत में भी अधिक महत्व था और आज भी है। इसको जन सामान्य की भी लोकप्रियता प्राप्त होती है क्योंकि जो पाठ्यपुस्तक है विद्यालय या कक्षा के छात्र जो होते हैं तथा जो शिक्षक होते हैं उनके लिए विशेष रूप से तैयार की जाती है। क्या पाठ्यपुस्तक पाठ्यपुस्तक जो है इसकी जो तैयारी है वो इसी के लिए तय करी, तय किसकी तैयार करी जाती है, छात्र और शिक्षक के लिए तैयार की जाती है, जो किसी एक विषय या संबंधित विषयों की पाठ्य पाठ्य वस्तु का प्रस्तुतिकरण करती है। तो ये पूरा आपका स्टेटमेंट याद रखना है क्योंकि इससे एक, दो या तीन क्वेश्चंस पुटअप किए जा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। क्या इंपॉर्टेंट है कि जो पाठ्य पुस्तकें हैं ये शिक्षकों और छात्रों के लिए मार्गदर्शक का कार्य करती हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर इंपॉर्टेंट क्या है कि छात्रों का मानसिक स्तर इतना ऊंचा नहीं होता है कि वे विद्यालय में पढ़ाई गई विषय वस्तु को एक ही बार में आत्मसात कर सके। मतलब अगर उनको एक ही बार पढ़ाया जा सके और पढ़ाया जाए तो वो मतलब उनको पता चल जाए कि हाँ ये सर ने पढ़ा दिया एक ही बार में, वो बिल्कुल उनको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ जाए, तो ऐसा नहीं होता है। योग्य शिक्षकों का ज्ञान भी अव्यवस्थित होता है, अतः उसे व्यवस्थित करने में पाठ्यपुस्तक सहायता करती है। उसके बाद जो पाठ्यपुस्तक है इसके आधार पर कक्षा कार्य और मूल्यांकन संभव होता है, पता होगा। इसके माध्यम से छात्रों के स्मरण और तर्क शक्ति का विकास होता है। फिर लिखा है कि जो पाठ्य पुस्तकें हैं ये मंद बुद्धि और प्रतिभाशाली दोनों प्रकार के बालकों के लिए उपयोगी होती हैं। अब आते हैं टाइप्स ऑफ टेक्स्ट बुक के। ज़्यादा इसमें पढ़ने वाली ज़रूरत नहीं, यहाँ पर तीन वर्ग लिखे हुए हैं लेकिन यहाँ पर पांच वर्ग दिए गए हैं। देखिए सामान्य पाठ्य पुस्तकें, इसमें क्या होता है, ये पुस्तकें किसी विषय विशेष पर सामान्य अध्ययन की दृष्टि से लिखी जाती हैं। पाठ्यक्रम पर आधारित जो होती हैं, इसमें क्या होता है, ये पुस्तकों का विस्तार क्षेत्र जो होता है ये सीमित होता है। जो संदर्भ पुस्तकें होती हैं इनका जो विस्तार, जो विशिष्ट प्रकार की जो पुस्तकें होती हैं इनमें जो विस्तार केंद्र होता है इसमें काफ़ी विस्तृत ज्ञान का समावेश होता है।
जो सहायक पुस्तकें और कार्य पुस्तकालय हो, पुस्तिकाएं होती हैं, इसमें क्या होता है, जो पाठ्य पुस्तकें होती हैं उनके बाद सहायक पुस्तकें और कार्य पुस्तिकाओं की बारी आती है। इसमें छह दिए गए हैं। शिक्षक मार्गदर्शिकाएं क्या होती हैं, इसको शिक्षक के लिए जो मार्गदर्शिकाएं और संसाधन के लिए उतने ही जरूरी जितनी पाठ्य पुस्तकें, मतलब वो पुस्तकें होती हैं जो उनके मार्गदर्शिका देख, देख सकें, संसाधन उनका बना सके। और जो शिक्षक की सहायता पुस्तकें हैं जो उनके मतलब जो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विविध रूपों से जो तैयार करी जाती हैं, इसमें वो पुस्तकें आती हैं। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है पाठ्यचर्या में नैतिक शिक्षा व मूल्य शिक्षा का अभाव, lack of moral education and value education in curriculum. इसमें क्या है, इसमें लिखा हुआ है कि जो मूल शिक्षा है इससे तात्पर्य ऐसी शिक्षा से है जिसमें मूल्यों पर बल दिया जाता है और इसमें प्रणाली का संगठन इस प्रकार किया जाता है जिससे शिक्षा के सभी अंग जैसे पाठ्यक्रम है, उद्देश्य है, शिक्षण विधियां है, शिक्षक आदि सभी मूल्यों का संवर्धन करने में तत्पर हों। फिर है कि छात्रों को शिक्षा के उद्देश्य इस प्रकार बताया जाए जिससे उनके अंदर मूल्यों का विकास हो एवं वे एक आदर्श मूल्य आधारित सामाजिक व्यवस्था का निर्माण कर सके। देखिए जो भी बता रही हूँ इंपॉर्टेंट है, मैं अब ज़्यादा कुछ समझा नहीं रही हूँ, आप प्लीज़ एक बार पढ़ लीजिए क्योंकि टाइम बहुत हो जाएगा। फिर लिखा है कि मूल शिक्षा से अभिप्राय उस शिक्षा से है जिससे हमारे नैतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक मूल्य समाहित हों। ओके, अब इसमें लिखा हुआ है कि जो मूल शिक्षा है इनके दो अर्थों में इनको प्रस्तुत किया गया है। पहला है मूल्यों की शिक्षा मतलब एजुकेशन ऑफ वैल्यूज, और फिर है मूल्य समाहित और मूल्य परक शिक्षा मतलब वैल्यू ओरिएंटेड एजुकेशन। देखिए जो मूल परक शिक्षा है इसमें क्या होता है, इसमें सभी विषयों में मनोवैज्ञानिक ढंग से मूल्य समा-, समाहित करके, समाहित करके निर्धारित मूल्यों के विकास पर बल दिया जाता है तथा एकीकृत उपागम जो इंटीग्रेटेड अप्रोच है इस पर बल दिया जाता है। इसे ही भारतीय संदर्भ में मूल्य शिक्षा के रूप में स्वीकार किया जाता है। जो मूल्य शिक्षा है इसका तात्पर्य विद्यार्थियों में मानवीयता का भाव उत्पन्न करने, दूसरे एवं राष्ट्रहित के प्रति गहरी सोच उत्पन्न करने की व्यवस्था से है। इंपॉर्टेंट है पॉइंट। फिर है कि 21वीं सदी की सबसे बड़ी समस्या मानवीय मूल्यों के ह्रास के रूप में देखी जा रही है, इसलिए हमारी शिक्षा व्यवस्था में मूल्य शिक्षा का समावेश अत्यंत आवश्यक है। अब हमारा आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने बहुत सारा इसमें हाईलाइट किया क्योंकि इससे पाँच छः तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। ये है content of value education in curriculum, मतलब जो पाठ्यचर्यागत मूल्य शिक्षा की विषय वस्तु है उसके बारे में। इसमें क्या है, सर्वप्रथम जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 1986, इसके द्वारा बताया गया है कि शिक्षा में जो समानता है इसको और सामाजिक न्याय देश की अद्वितीय सांस्कृतिक पहचान है, राष्ट्रीय समरसता की भावना है, सहिष्णुता का विकास है और वैज्ञानिक दृष्टिकोण और संविधान में निहित मूल्यों के विकास पर विचार किया गया है। ओके, अब जे एस वर्मा समिति जो है इन्होंने भी नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों के संबंध में जो सिफारिशें दी थी वे मूलभूत मानवीय मूल्यों और सामाजिक न्याय के लिए संकल्प का मार्ग प्रशस्त करती हैं। ओके, इसी प्रकार राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 1988 में निहित मूलभूत तत्व भी वर्तमान समय में अधिक प्रासंगिक हैं। ओके, नागरिकों के 10 मौलिक कर्तव्यों को संविधान में शामिल करने हेतु जो संविधान में संशोधन किया गया था, देखिए इंपॉर्टेंट है भाई, वह सभी 10 मौलिक कर्तव्यों को, ओके, पूछा जा सकता है, वह सभी वह भी इस बात का प्रतीक था कि एक देश की अपने नागरिकों की से क्या अपेक्षाएं हैं, अतः इन सब बातों को विद्यालय पाठ्यचर्या व्यवस्था में स्थान मिलता, मिलना ही चाहिए। तो ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट थी, इससे कई तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। आप इतने टैलेंटेड हैं, आपको पता होगा किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। अब देखिए, फरवरी 1919 में, 1999 में भारतीय संसद में प्रस्तुत एस वी चौहान समिति, इसकी रिपोर्ट में निहित अनुशंसाओं के अनुसार सत्य, सदाचरण, शांति, प्रेम और अहिंसा मूलभूत व सार्वभौम मूल्य है। वह मनुष्य के व्यक्तित्व की रीढ़ है तथा उसके व्यक्तित्व के पांच आयामों बौद्धिक, भौतिक, भावनात्मक, मनोवैज्ञानिकात्मक, आध्यात्मिक का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। आयाम जो है ये शिक्षा के पांच उद्देश्य हैं, ज्ञान, कौशल, संतुलन, दृष्टि और अस्मिता से भी जुड़े हैं। पांच उद्देश्यों जो ज्ञान, कौशल, संतुलन है, दृष्टि है और अस्मिता से भी जुड़े हुए हैं। अब यहाँ पे है कि जो राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान मतलब एनसीईआरटी जो है, इसने अनेक संगोष्ठियों के आयोजन के पश्चात 83 मूल्यों की एक लंबी सूची भी बनाई। इस लंबी सूची में कई सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, बट जो ये कई सारी चीज़ें हैं, अब ऐसा तो है नहीं कि ये सारी चीज़ों का अध्ययन कराया गया हो, है ना। इस लंबी सूची में अटपटा मानकर जो एनसीईआरटी है, इसने स्कूली शिक्षा के लिए पंच मूल्य सूत्र तैयार किए। और ये पांच मूल्य सूत्र क्या हैं? सफाई, सच्चाई, श्रम, समानता और सहयोग। इंपॉर्टेंट है। जो एनसीईआरटी है, इसने स्कूली शिक्षा के लिए कितने सूत्र तैयार किए? पांच मूल सूत्र तैयार करे। कौन कौन से? सफाई, सच्चाई, श्रम, समानता और सहयोग। अब देखिए जो ये सारे लिखे हैं, अब इन सारों की शिक्षा थोड़ी ना दी जाएगी, तो कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें शिक्षाएं दी जाएंगी, जैसे राष्ट्र समर्पण है, श्रम गरिमा है, बहुत सारी। अब देखिए नेक्स्ट है कि मूल्य शिक्षा की भांति ही नैतिक शिक्षा जो है, इसकी शिक्षा भी मनुष्य के जीवन में बहुत आवश्यक है। जैसे कि हमारे जीवन में मूल्य शिक्षा इंपॉर्टेंट होती है, वैसे ही हमारे जीवन में नैतिक शिक्षा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसका प्रारंभ कब हुआ था? इसका प्रारंभ मनुष्य के बाल्यकाल से ही हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि देश का के सर्वोच्च न्यायालय ने कक्षा एक से कक्षा बारह तक नैतिक शिक्षा अनिवार्य बनाने पर भी जोर दिया था। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की जो रूपरेखा 2000 है, इसमें विभिन्न स्तरों पर दी जाने वाली नैतिक शिक्षा में संदर्भ में निम्न कार्यकलापों की अनुशंसा करी गई। कौन-कौन से? प्राथमिक शिक्षा के स्तर पर ये सारी चीज़ें करी गई और माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक शिक्षा पर ये, माध्यमिक स्तर पर ये सारी चीज़ें करी गई जो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है।
अब है हमारा नेक्स्ट जो है फिफ्टीन नंबर, इसको पढ़ेंगे पाठ्यचर्या मूल्यांकन एवं आकलन। देखिए इसमें आ गया हमारा Assessment, तो ये हमारा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक हमने Assessment के बारे में नहीं पढ़ा था। आकलन क्या है, देखिए इसमें लिखा हुआ है कि पाठ्यक्रम संरचना का अंतिम सोपान संपूर्ण प्रक्रिया का उद्देश्यों की प्राप्ति की दृष्टि से मूल्यांकन करना है। ओके, अब यहाँ पे है कि जो मूल्यांकन है ये शिक्षण अधिगम व्यवस्था का अंतिम सोपान है तथा इसका वास्तविक अर्थ मूल्य का अंकन करना है। देखिए समझ जाइए कि मूल्यांकन क्या है, Assessment क्या है, जो मूल्यांकन है, मूल्यांकन क्या मतलब क्या हो गया, हाँ जो इवोल्यूशन है वो क्या है, ये यहाँ पे ये बताया गया। सॉरी मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गई हूँ Assessment और इवोल्यूशन में। हाँ जी, यहाँ पे लिखा जो मूल्यांकन है, जो इवोल्यूशन है, शिक्षण अधिगम व्यवस्था का अंतिम सोपान है और इसकी वास्तविकता अर्थ मूल्य का अंकन करना है। जो पाठ्यचर्या है इसमें मूल्यांकन में भी पाठ्यचर्या के वांछनीयता का वास्तविक रूप से अंकन करना है। और मूल्यांकन जो है ये एक ऐसा कार्य या प्रक्रिया है जिससे मापन से प्राप्त परिणामों के वांछनीयता का निर्णय लिया जाता है। अब देखिए जो एच एच रेमर्स हैं और जो एन एल गेज हैं, इन्होंने मूल्यांकन के अर्थ को स्पष्ट करते हुए कहा था कि कहा है कि मूल्यांकन जो है इसमें व्यक्ति अथवा समाज अथवा दोनों की दृष्टि में क्या अच्छा है अथवा क्या वांछनीय है, इसका विचार या लक्ष्य निहित रहता है। मूल्यांकन जो है उसमें क्या निहित रहता है, जो व्यक्ति और समाज हमारे द्र-, इनके दृष्टिकोण से क्या अच्छा और क्या वांछनीय है, ये विचार जो है इसका लक्ष्य जो है ये निहित रहता है। और जो हमारे एम एन डोडेकर हैं, ये क्या कहते थे, एन एम डोनेकर डोडेकर क्या कहते हैं कि मूल्यांकन को छात्रों के द्वारा शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने की सीमा ज्ञात करने की क्रमबद्ध प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये आपको याद रखना है, इसमें आपको बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं करनी है जो बता रही हूँ। देखिए जो मूल्यांकन है इवोल्यूशन प्रक्रिया, इसको तीन प्रमुख तत्वों में भागा बांटा गया है, शिक्षण उद्देश्य, अधिगम क्रियाएं और व्यवहार परिवर्तन। ठीक है, जो मूल्यांकन है इसके ये तीनों अंग परस्पर एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, ये भी याद रखिएगा। जो शिक्षण उद्देश्य है, अधिगम प्रक्रियाएं हैं और जो व्यवहार परिवर्तन है, ये तीनों एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। इस हिसाब से देख सकते हैं कि मूल्यांकन प्रक्रिया, शिक्षण प्रक्रिया उद्देश्य है, अधिगम क्रियाएं हैं और व्यवहार परिवर्तन है। अब हम पढ़ते हैं करिकुलम एवोल्यूशन। इसमें जो पाठ्यचर्या संरचना है इसका अंतिम सोपान संपूर्ण प्रक्रिया के उद्देश्यों की प्राप्ति की दृष्टि से मूल्यांकन करना है। ठीक, फिर है कि जो अधिगम परिस्थितियां हैं, अधिगम परिस्थितियों तथा सीखने के अनुभवों के लिए प्रयुक्त की जाने वाली सभी विधियों और प्रविधियों की उपादेयता की जांच की जाती है तथा इसके द्वारा ही शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति में पृष्ठ पोषण मतलब फीडबैक जो है इसका कार्य किया जाता है और इसे ही इवोल्यूशन कहते हैं। मूल्यांकन किसे कहते हैं अब समझ जाए समझ गए होंगे आप लोग।
फिर है कि जो पाठ्य पुस्तकें होती हैं और जो परीक्षाएँ होती हैं, मानिक इनकी जो मानसिक क्षमताएँ हैं जैसे विश्लेषण, संश्लेषण, समस्या निदान, रचनात्मक के लिए अधिक अवसर प्रदान नहीं करती हैं। जो पाठ्यचर्या मूल्यांकन है इसकी प्रक्रिया द्वारा शिक्षण पद्धति को सुधारने का भी मौका मिल सकता है। इस प्रकार पाठ्यचर्या मूल्यांकन साक्ष्य का संकलन और प्रावधान है जिसके आधार पर पाठ्यचर्या की व्यवहारिता, कुशल प्रमाणिता और शैक्षिक मूल्य के बारे में निर्णय लिए जा सकते हैं। ओके, अब है कि पाठ्यचर्या मूल्यांकन प्रक्रिया का एक क्षणिक कार्य नहीं है, वरन यह गतिशील और चक्रीय प्रक्रिया है। जो मूल्यांकन है, मूल्यांकन इस चक्र का वह पद है जिस पर एक चक्र पूरा होता है और वहीं दूसरा चक्र जो है ये शुरू हो जाता है। मूल्यांकन से जुड़ी एक और निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति के बारे में जानकारी हो जाती है, वहीं दूसरी ओर उसमें संशोधन और परिवर्तन की आवश्यकता का अनुभव होता है। जो शैक्षिक उद्देश्य हैं इनका निर्धारण पाठ्यचर्या निर्माता और मूल्यांकनकर्ता दोनों का सामूहिक कार्य होना चाहिए। देखिए, जो अधिगम अनुभव है और जो अंतर्वस्तु है इसके चयन में मूल्यांकन दो प्रकार से सहयोग प्रदान करता है। एक, यह चयन में सहायक आवश्यक प्रदत्तों को उपलब्ध कराता है और दूसरा, यह व्यक्ति और वर्ग के अधिगम तत्परता का बोध करता है। ये दो तरह के। अब पाठ्यचर्या मूल्यांकन एक गतिशील और चक्रीय प्रक्रिया है। दूसरा है कि पाठ्यचर्या चक्र की सभी अवस्थाओं में पाठ्यचर्या मूल्यांकन की भूमिका होती है। ठीक, अब है यहाँ पे एक मिनट, हाँ जी, अब यहाँ पे की जो पाठ्यचर्या, ये मैंने आपको बताया, पाठ्यचर्या मूल्यांकन यह दर्शाता है कि पाठ्यचर्या मूल्यांकन एक व्यापक क्रिया है और इसे अक्सर और निश्चित अंतरालों पर करना चाहिए। ठीक, अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो इसकी प्रक्रिया, जो प्रोसेस है वो किस तरह की है करिकुलम एवोल्यूशन की। जो पाठ्यचर्या डेवलपमेंट होता है, करिकुलम डेवलपमेंट होता है, इसके विभिन्न सोपानों के अध्ययन से ये स्पष्ट हो जाता है कि जो पाठ्यचर्या विकास है, जो डेवलपमेंट है, ये काफ़ी इसका स्वरूप बहुत बड़ा है, वृत्ताकार है, मतलब कि सर्कल है। ठीक, अब क्या है इसमें कि मूल्यांकन जो है, मूल्यांकन वह पद है जिस पर एक चक्र पूर्ण होता है और दूसरा प्रारंभ हो जाता है। मूल्यांकन से जहां एक और निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति के बारे में जानकारी मिलती है, वहीं दूसरी ओर उनमें संशोधन और परिवर्तन की आवश्यकता का अनुभव भी हो जाता है और इसी प्रकार मूल्यांकन के भावी उद्देश्यों के लिए दिशा निर्देश प्राप्त हो जाते हैं। समझ में आ गया? देखिए कितना इंटरेस्टिंग चीजें बताई गई हैं, हमें बहुत इंटरेस्ट आ रहा है। फिर इस प्रकार जो पाठ्यचर्या के मूल्यांकन की गतिशीलता है और जो चक्रीय प्रक्रिया है ये काफ़ी डेवलप हो जाती है और इसके विकास के सभी चरणों में सतत रूप से चलती रहती है और इसका इसकी जो इसकी पाठ्यचर्या है अभिकल्प और कार्यान्वयन के प्रत्येक स्तर पर भी प्राय आवश्यकता पड़ती रहती है। तो इस हिसाब से इसका डेवलपमेंट होता रहता है। तो देखिए इस हिसाब से चक्र चलता रहता है और ये जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं वो इस हिसाब से बताई। अब देखिए यहाँ पे क्रॉनबैक ने एक स्टेटमेंट दे दिया है। क्या स्टेटमेंट दे दिया है, नोट डाउन कर लीजिए कि मूल्यांकन पाठ्यचर्या निर्माण के परिशिष्ट ना होकर अनिवार्य ज्ञान है। जो मूल्यांकन है, ये जो करिकुलम है, इसके निर्माण की परिशिष्ट ना होकर के उसका एक अनिवार्य ज्ञान है, इंपॉर्टेंट ज्ञान, नॉलेज है, हाँ जी। फिर है सूक्ष्म स्तर मतलब माइक्रो लेवल, इस पर मूल्यांकन प्रक्रिया किस हिसाब से होगी, इसके अंतर्गत क्या बताया जाएगा, आप इतना याद रखिए, इसके अंतर्गत पाठ्यचर्या के प्रत्येक विषय का मूल्यांकन किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्या है कि ये दो प्रकार के होते हैं, एक निर्णय द्वारा और एक प्रेक्षण या अवलोकन द्वारा। निर्णय के अंतर्गत क्या होता है, तीन बातों का याद रखना होता है आपको। पहली बात कौन सी, इसमें पूछ लिया जाएगा कि निर्णय के द्वारा कौन सी बातें हैं। पहली बातें पहली बात लिखी गई है कि शिक्षक द्वारा जो पाठ्य वस्तु पढ़ाई जा रही है, ये पहली बात है। दूसरा है कि छात्र द्वारा जो पाठ्य वस्तु कितनी समझी जा रही है। और तीसरा है कि निर्णय जो विषय है ये विशेषज्ञ द्वारा होता है। जो निर्णय विषय है ये विशेषज्ञ द्वारा कराया जाता है, जो पता लगाएंगे कि ये पाठ्य वस्तु कितनी उपयुक्त है और कितनी सही है। ठीक, अब ये जो प्रेक्षण है इसके द्वारा निर्णय में पाठ्यचर्या मूल्यांकन करने के लिए एक टीम का भी गठन होता है, याद है, याद रखिएगा। अब वृहद स्तर पर पाठ्यचर्या मूल्यांकन किस हिसाब से होता है, इसमें देखिए इसके द्वारा संपूर्ण पाठ्यचर्या की प्रभावितता का मूल्यांकन किया जाता है। जैसे छात्र कोर्स को पूरा करके उनका कहीं नौकरी कर सकें, कर रहे हैं, इस हिसाब से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। आपको बहुत ईजी लग रहा होगा ये, वो ऊपर वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट था। नीड है अब करिकुलम एवोल्यूशन की किस हिसाब से। एक पाठ्यचर्या के मूल्यांकन की आवश्यकता सर्वप्रथम तो उसके विषय क्षेत्र से उत्पन्न होती है। यदि किसी अंतर्वस्तु क्षेत्र में समय समय पर विकास कार्य होते हैं और प्रचलित परिवर्तनों को समाविष्ट नहीं किया जाता है तो विद्यार्थी यथार्थ को नहीं जान सकेंगे। ये देखिए इंपॉर्टेंट है जी, आप प्लीज लिख लीजिए जी, जरूर से लिख लीजिए जी। नेक्स्ट है कि हम पढ़ेंगे एडवांटेज और इंपॉर्टेंस ऑफ करिकुलम एवोल्यूशन। इसमें क्या है, इसमें देखिए कई तरह के प्रयोजन बताए गए हैं, आपको सिर्फ प्रयोजन पढ़ने हैं। नई पाठ्यचर्या का विकास होकर के इसका मूल्यांकन है, मतलब इंपॉर्टेंस के हिसाब से होगी अगर हम डेवलप कर दें इसका नया नया करिकुलम, और हम अगर रिवाइज कर मतलब रिव्यू इसका कर दें, मतलब कार्यान्वयन के अंतर्गत पाठ्यचर्या की समीक्षा मतलब पुनरीक्षण। तो पुनरीक्षण में क्या होता है, पुनरीक्षण में क्या होता है कि उसमें आपको हर एक चीज़ देखनी होती है, उस हिसाब से इंप्लीमेंट करते हैं, उस हिसाब से रिव्यू देते हैं उसमें कि किस हिसाब से इसमें कार्य हो रहा है। निष्क्रिय सामग्री को हटाना और विद्यमान पाठ्यचर्या का अद्यतन करना, मतलब कि जो हमारी बेकार की पॉजिटिव वाली जो हमारी कंटेंट होते हैं उनको रिमूव कर देना है पैसिव वाली, और हम एग्जिस्टिंग वाली जो हमारे करिकुलम होता है उसको अपडेट कर देना होता है। अब हमें ये जानना है कि सोर्सेस क्या हैं, सोर्सेस हैं करिकुलम एवोल्यूशन के, किस हिसाब के सोर्सेस हैं, जो करिकुलम एवोल्यूशन होगा एक इसके सोर्सेस क्या हैं, मतलब जैसे हमारा स्टूडेंट है ये इसका एक सोर्स हो गया, हमारा जो टीचर है ये इसका एक हिसाब से सोर्स हो गया, जो हमारा अध्यापन कार्य है ये एक हिसाब, एक हिसाब से सोर्स हो गया, जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट है ये सोर्स हो गया, करिकुलम एक्सपर्ट है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें, पॉलिसी मेकर्स है, ये सारी मतलब काफ़ी चीज़ें हैं जो इसके अंतर्गत हमारे सोर्सेज आ जाती हैं, किसके अंतर्गत, करिकुलम एवोल्यूशन के। इसी हिसाब से क्वेश्चन बन सकते हैं, आपको अंदर इतना एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है सब में। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी थी इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया है। इसमें क्या है, इसमें लिखा हुआ है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सी ई, एक मिनट, सी बी एस ई, हाँ जो सी बी एस ई है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एन सी ई आर टी जो है, और राष्ट्रीय ओपन स्कूल जो एन ओ एस है, और जो माध्यमिक शिक्षा राज्य बोर्ड है, इसमें उत्तरदायी स्थानों पर प्रतिष्ठित नीति निर्माता भी पाठ्यचर्या मूल्यांकन के लिए सूचना के श्रेष्ठ स्रोत हैं। इंपॉर्टेंट है जी, याद रखेंगे। और समुदाय मतलब कम्युनिटी जो है इसका सोर्स होता है, ड्रॉप आउट स्टूडेंट जो होते हैं वो सोर्स होते हैं, मैनेजर और एंटरप्रेन्योर जो होते हैं वो उसके सोर्स होते हैं। ये चीज़ तो आप पढ़ ही सकते हैं। अब आते हैं हम Assessment और इवोल्यूशन पे, आकलन और मूल्यांकन पे, जिस हिसाब का हमारा ये सब्जेक्ट है Curriculum Development and Assessment, ये हमारा सब्जेक्ट है। अब हम बढ़ते हैं Assessment के बारे में। अब Assessment और इवोल्यूशन में क्या चीज़ें होती हैं, देखिए जो हमारा Assessment और इवोल्यूशन होता है, इससे रिलेटेड इसके संबंध में तथा आकलन परीक्षण और मूल्यांकन से संबंधित अन्य पदों में के संबंध में काफ़ी भ्रम है, ठीक है। आज हर कोई इस बात से चिंतित है कि कोई बच्चा पीछे ना छूट जाए, ऐसा ना हो कि उसको समझ में ना आए कुछ, या फिर ऐसा ना हो कि आगे और बच्चे निकलें और ये बच्चा पीछे हो रह जाए, तो बहुत ज़्यादा टेंशन है इन सब चीज़ों की। तो इस बात ने भी आकलन परीक्षण और मूल्यांकन को महत्वपूर्ण विषय बना दिया है, ठीक। अब आकलन क्या है? आकलन वह सूचना है, जो हमारा Assessment है वह एक तरह की ऐसी सूचना है जो शिक्षा देने के लिए अध्यापक और छात्र द्वारा संकलित की जाती है, ठीक। जबकि जो हमारा इवोल्यूशन है, इवोल्यूशन इकाई मतलब यूनिट के अंत में अध्यापक द्वारा किसी उपकरण का प्रयोग कर छात्र का स्थान निर्धारित करती है। जैसे आकलन क्या होता है? आकलन हम जो उनको देते हैं, जो हम उनको सिखाते हैं, एक तरह का आकलन हो जाता है, आप इस हिसाब से समझिए। और जो हमारा मूल्यांकन होता है, जो इवोल्यूशन होता है, अब हमने जो सिखाया है, अब उसके बाद हमें स्टूडेंट से पूछना है कि उसने क्या सीखा है, उसका हम, हम तो कर रहे हैं, ठीक है। अब जो हम इनपुट दे रहे हैं उसके लिए स्टूडेंट का किस हिसाब का आउटपुट आता है, वो हो जाता है हमारा इवोल्यूशन, ठीक है। अब हम उससे पूछेंगे, वो जो आपने उपकरण अगर दिया है, जैसे आकलन है उसमें आपने एक उप-, एक उपकरण उसको दे दिया, ठीक। अब आप ये पूछेंगे मूल्यांकन क्या होता है, इवोल्यूशन क्या होता है, जो उपकरण है उसका आपने किया क्या है, ये चीज़ आप उससे पूछेंगे। बस आप समझ जाइए, इसको हम बोलते हैं इवोल्यूशन, ठीक है। तो मतलब इससे क्या हो जाएगा, इससे आप अब जब वो बताएंगे इस हिसाब से आप छात्रों का एक इवोल्यूशन कर पाएंगे, एक मूल्यांकन कर पाएंगे कि छात्रा किस स्टेज पे है या फिर किस लेवल पे है, इसको कितना आता है, अभी कितना आगे ज़रूरत है और इसको कितना कम की ज़रूरत है, कितना ज़्यादा की ज़रूरत है और इसको क्या-क्या बताना है, ठीक है। इससे हम एक मूल्यांकन कर सकते हैं स्टूडेंट का, समझ आया। अब इसमें क्या है, जो आकलन है, सॉरी, जो आकलन है, आकलन अधिगम की क्रिया में छात्र और अध्यापक के लिए है, जबकि मूल्यांकन प्रायः अन्य लोगों के लिए होता है। आकलन क्या होता है, अग-, अधिगम की क्रिया छात्र और अध्यापकों के लिए होता है और मूल्यांकन क्या होता है, ये अन्य लोगों के लिए भी होता है। Assessment is for the student and the teacher in the act of learning while evaluation is usually for others, ठीक है। This is important for use, आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट है, आकलन बहुत अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि यह शिक्षा का अभिन्न अंग है। ठीक, जो Assessment है बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये शिक्षा का एक पार्ट है। ओके, मूल्यांकन जो है इसकी सबसे बड़ी मांग ग्रेडिंग में होती है। जो मूल्यांकन होता है मतलब इवोल्यूशन होता है, इसका सबसे बड़ा मान मांग जो होता है वो ग्रेडिंग करने के लिए होता है। जो हमारे ग्रेड दिए जाते हैं ना, या रिपोर्ट कार्ड में जो ग्रेडिंग करी जाती है ना, उसके लिए काफ़ी मांग होती है। तो पूछा जा सकता है कि जो इवोल्यूशन है उसका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसमें है, ग्रेडिंग करने में। अब देखिए जो वेंडी वॉले और जो लेविन है, ये सन 2006, इनके अनुसार क्या कहा गया है। एक मिनट यहाँ पे थोड़ा सा रुक जाइए, एक बार, एक मिनट आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अभी मैं आपको बता रही हूँ। हाँ जी, तो देखिए इसमें ये क्या कर रहे हैं, ये दोनों लोग क्या बोल रहे हैं, इनके अनुसार क्या कहा गया है। इनके अनुसार कहा गया है कि जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, इनके अनुसार कहा गया है कि the myth of grading by satisfy statistical number crunching is so firmly integrate, ingrained in schooling at all levels that you may find it hard and abundant. समझ आया? अब इसमें क्या है कि but it unfair to student to parents and as the teacher to ignore all the information you get almost daily from the problems based approach in favour of and of a handful of number based on the test that usually focus on low level skills. इसमें क्या है, इसमें मेरे लिए ये चीज़ बताई गई है कि ये देखिए यहाँ पे आप इसको पढ़ भी सकते हैं, इस हिसाब से यहाँ पे आपको लिख के दे भी दिया गया है। इन्होंने ये चीज़ बोली है myth of grading by statistical number, मतलब इसमें ग्रेडिंग से क्या होता है, इसमें आपको ये पता चल जाता है क्योंकि देखो कभी-कभी होता है कि आप नंबर नहीं देते हैं, ग्रेडिंग देते हैं। इससे आप ग्रेड लगाते हैं बच्चों का कि कौन सा बच्चा किस ग्रेड पे है, उस हिसाब से आप उसको और तैयारी कराते हैं। ठीक है, इस हिसाब से हम ग्रेड के बारे में समझ गए। <coughs> बट इसमें क्या लिखा हुआ है, but it is unfair to students to parents, मतलब इस टू स्टूडेंट मतलब पेरेंट्स और स्टूडेंट इन दोनों के लिए काफ़ी अनफेयर होता है। And as the teacher to ignore all the information you get almost daily from the problem based on approach in favour of handful and number. मतलब कि देखिए क्या होता है, हम जब टेस्ट देते हैं तो उसमें तो हमें मार्क्स मिल जाते हैं, उस हिसाब से हमें क्या होता है, उस हिसाब से हमें पता चल जाता है कि हाँ इतने मार्क्स हैं। ग्रेड में क्या होता है, हमारा ग्रेड में एक होता है कि ए है तो जैसे कि ए ग्रेड है तो बहुत अच्छा है, ए वन है, ए टू है, उसके नीचे आने लगता है, फिर बी है, फिर सी है, मतलब फिर धीरे धीरे कम होने लगता है। तो इससे होता है कि हाँ ये फिर खराब है, खराब है, फिर और खराब है, ठीक है, ये होने लगता है। नंबर से क्या कर सकते हैं, नंबर से आप एक आकलन मतलब मूल्यांकन कर सकते हैं किसी स्टूडेंट का। यही चीज़ यहाँ पे अनफेयरली लिखी गई है कि ये अनफेयर है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर नंबर, नंबर्स जो हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है, ठीक है। यही होता है ग्रेडिंग, यही होता है इवोल्यूशन, जिसमें हमें इवोल्यूशन जो होता है इसका ग्रेडिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस है।
अब लिखा हुआ है कि हमें अच्छा करने के लिए अपने द्वारा नित्य प्रति की जाने वाली क्रियाओं को महत्व देना चाहिए और ये सीखना चाहिए कि उनसे आकलन और मूल्यांकन दोनों के लिए कैसे प्रयोग किया जाए। ये हमारे डेली लाइफ के लिए है। देखिए, कुछ लैंग्वेजेस ऐसी होती हैं जिसमें लर्निंग और टीचिंग एक ही शब्द है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट नोट एंड डोला इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको याद रखनी है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। देखिए, सार रूप में जो नंबर है ने आवंटित करना मापन है, नंबर प्लस नंबरों के अर्थ प्रदान करना आकलन का उदाहरण है और अंत में नंबर प्लस नंबरों के अर्थ के साथ मूल्य निर्णय जो करना ये मूल्यांकन का एक उदाहरण है। देखिए, जैसे मार्क्स दिया हुआ है, मार्क्स इज इक्वल टू मापन, ठीक। अब अंक प्लस अंकों का जो अर्थ है ये क्या हो जाएगा, अगर हमारा सिर्फ मार्क्स होगा तो क्या हो जाएगा, इवोल्यूशन कर रहे हैं हम उसका, ठीक है, मापन कर रहे हैं उसका, ठीक है, मूल्यांकन कर रहे हैं, ये हमारा हो जाएगा, सॉरी मापन कर रहे हैं, मापन अलग है, इवोल्यूशन अलग है, ठीक है, मापन कर रहे हैं जो मार्क्स है हमें मापन मिल जाएगा। अब हमारा अंक अगर हमारे मार्क्स होंगे और मार्क्स हो गए मीनिंग्स क्या होएगी, किस हिसाब के मार्क्स होंगे, उससे हमें क्या मिल जाएगा, आकलन मिल जाएगा, Assessment मिल जाएगा। फिर हमारा जो हमारे मार्क्स होंगे, मार्क्स की मीनिंग होएगी और उसके बाद जो हमारा मूल्य निर्णय आ जाएगा उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे इवोल्यूशन। इस हिसाब से आप समझ गए। अब देखिए इसमें क्या है, व्यवहारिक उद्देश्यों के लिए हम आकलन शब्द का प्रयोग मूल्यांकन के रूप में करते हैं, क्योंकि पद आकलन में बहुविधा मतलब मल्टीप्लाई, मल्टीपल अर्थ होते हैं, जैसे कि ये मापन और परीक्षण है, मूल्यांकन है, कठिनाई का निदान करने में सहायक होता है और विद्यार्थी के निष्पादन में और सूचना एकत्रित करने में प्रक्रिया करता है, इसकी प्रक्रिया करता है। आया समझ? देखिए नेक्स्ट है हमारा constructivism and assessment, sorry constructivism and assessment. अब इसमें क्या आता है, रचनावाद और आकलन में क्या आता है, रचनावाद से संबंधित साहित्य में तीन कंस्ट्रक्ट जो हैं ये प्राप्त होते हैं। अधिगम पर्यावरण जो होता है इसके लिए उनके जो हमारे इम्प्लीकेशंस होते हैं ये ज्ञात होते हैं। जैसे फर्स्ट क्या है, अधिगम और क्रियाशीलता की प्रक्रिया, दूसरा है सीखने वाला छात्र में पूर्णता पूर्व ज्ञान होता है, तीसरा क्या है, सीखने वाला अपने अधिगम का स्वयं उत्तरदायित्व लेता है। अब ये जो नाम लिखे हैं इनके द्वारा क्या होगा, अभी आगे मैं आपको डेफिनेशंस बताऊंगी। इन्होंने स्टेटमेंट्स दिए हैं इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। देखिए यहाँ से शुरू हो जाता है, हमारे निम्नांकित कथन दिए गए, स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इंपॉर्टेंट है भैया, आप लिखना शुरू कर दीजिए। देखिए बोला गया है जो हमारा Assessment है ये सार्थक संदर्भ में होते हैं जो कि छात्रों के लिए प्रासंगिक है। ये किसने कहा है, ब्रुक एंड ब्रुक ने कहा है 1993 में। नेक्स्ट है, अधिगम की प्रक्रिया आकलन की अवधि में स्थगित नहीं होती है। ये किसने कहा है, ये कहा है ब्रूक एंड ब्रूक ने। किसने कहा है, 1993 में। किस, देखिए इसमें कई स्टेटमेंट एक ही लोगों के द्वारा दिए हैं, उनको आप रिलेट करके याद कर सकते हैं। आकलन विशिष्ट मॉड्यूल्स एंड शिक्षण प्रक्रिया जो परिस्थितियां होती हैं इनके अनुरूप किया जाता है। ये किसने दिया है, जोहोरिक ने। किसने दिया, 1995 में। आकलन में उच्च स्तरीय चिंतन और कौशलता सन्निहित होती है, अर्थात आरोपण मतलब एप्लीकेशन, मूल्यांकन मतलब इवोल्यूशन, विश्लेषण मतलब एनालिसिस और संश्लेषण मतलब सिंथेसिस। ये किसके द्वारा दिया गया है, ये बोरिस स्टॉक 1995 और यगार 1991 ने दिया है।
आकलन में ज्ञान और समझ का आरोपण सन्निहित होता है, ये दिया है जोहोरिक 1995 में, और ये वाला भी जोहोरिक ने दिया था 1995 में। याद रखेंगे, इस हिसाब से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप रिलेट करके याद कर लीजिए। फिर आकलन में तकनीक के एक विस्तार का प्रयोग होता है, ये बरिस्टोक और जोहोरिक ने दिया 1995 में, ठीक है, दोनों ने 1995 में दिया। फिर आकलन प्रत्ययों और समस्याओं और उनके संबंधित तथ्य और साक्ष्यों को विस्तृत पृष्ठभूमि पर ध्यान केंद्रित कराता है, ये जोहोरिक ने ये भी दिया है। फिर ब्रूक एंड ब्रूक ने भी फिर दिया कि आकलन की जो इंक्वायरी होती है ये शामिल होता है, इसमें आकलन में इंक्वायरी शामिल होती है। फिर छात्र विस्तार के माध्यम से सूचना के प्रारंभिक स्तर से परे ज्ञान और समझ जाते हैं, मतलब जो परे मतलब ज्ञान और समझ जाते हैं और बड़े विचारों, समस्याओं और प्रत्ययों का गहराई से विश्लेषण करते हैं। किसने कह दिया ये? ब्रूक एंड ब्रू ने कर दिया, 1993 में बोल दिया। फिर 10 नंबर है कि छात्र समस्याओं को हल करते हैं जिसके द्वारा वे नवीन संदर्भों में ज्ञान का पुनः संप्रत्ययीकरण तक का तथा विस्तार करते हैं। ये किसने कहा है? ब्रूक एंड ब्रूक ने कहा है, 1993 ने थ्री में कहा है। ऑसबोर्न विटरोक 1983 में और जोहरिक 1995 में। आप याद रखिएगा जोहरिक का 1995 इंपॉर्टेंट है, मतलब उनका उसी सन में देते हैं। ब्रूक एंड ब्रूक थ्री में, ऑसबोर्न एंड जो विट्रोक हैं ये 1993 में, और फिर से जोहरिक हैं 1995 में। ये आप स्टेटमेंट देख लीजिए। फिर योगर ने 1991 में दिया, छात्र सभी परिस्थितियों में परस्पर अंतःक्रिया करते हैं जिसमें आकलन की अवधि में सम्मिलित होता है। ये जोहरिक ने लास्ट दिया है 1995 में। 13 स्टेटमेंट्स आपको बताए हैं, 13 के 13 आपको याद होने चाहिए वरना मैं मारूंगी, ठीक है। आप जल्दी से याद करिए, फटाफट से याद कर लीजिए, क्योंकि देखिए ए, ए, कई सारे स्टेटमेंट एक ही लोगों के द्वारा दिए गए हैं, तो इसमें आपको कोई कंफ्यूजन भी नहीं होएगी कि यार ये तो बहुत सारे हैं कैसे याद करेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टेटमेंट्स ऐसे हैं जो एक ही लोग के द्वारा दिए गए हैं, आपको वो मतलब जो हमारे जिनके द्वारा कथन दिया गया उनके नाम इतने नहीं याद करने पड़ेंगे, ठीक है। देखिए जो आकलन है, Assessment है, इसका प्रयोग प्रतिबिंब और पुनरावृत्ति द्वारा समझ के निर्माण के लिए किया जाता है आकलन का। एक बार और बता दिया। अब देखिए सिक्सटी नंबर क्या कहता है, <clears throat> पाठ्यचर्या मूल्यांकन हेतु प्रयुक्त मुख्य पद्धतियां, प्रवृत्तियां और तकनीकें, main trend and techniques use for curriculum evolution. इसमें क्या है देखिए, पूर्व परीक्षण क्या होता है, पश्च परीक्षण मतलब प्री पोस्ट टेस्ट क्या होता है। ये पाठ्यक्रम पाठ्यचर्या जो होती है उसके मूल्यांकन का साधारण और बहुत अधिक प्रयोग में लाया जाने वाला स्वरूप में से एक है। ग्रहण की गई जो पद्धति है ये प्रयोग से पहले और बाद, प्रयोग के बाद की नीति के समान है। इतना पढ़ लीजिए। फिर पूर्व शिक्षा और पश्च शिक्षा में प्राप्त अंक जो होते हैं उसमें अंतर का कारण पाठ्यचर्या की प्रभावशीलता बताई जाती है और इस प्रकार यह पाठ्यचर्या के मूल्यांकन का तरीका है। ठीक, एक बार इसको पढ़ लीजिए। पूर्व परीक्षा टी वन, उसके बाद क्या पा, पाठ्यचर्या जो क्रियान्वयन होता है वो, और फिर पश्च परीक्षा टी वन।
अब है मानक संदर्भित, इसमें मानक संदर्भित परीक्षण और निकष संदर्भित परीक्षण, इसमें क्या है, मानक संदर्भित परीक्षण और निकष संदर्भित परीक्षणों के अंतर उसके उद्देश्य के आधार पर किए जाते हैं। पाठ्यचर्या का परीक्षण एक निश्चित निकष जिसे निकष संदर्भ परीक्षण मतलब criterion reference sorry reference test कहते हैं, अथवा सामान्य वितरण या मानक जिसे मानक संदर्भित परीक्षण कहते हैं, इसके आधार पर किया जाता है। इस आधार पर हम पाठ्यचर्या के स्तर का निर्धारण कर सकते हैं। ठीक, अब मानक अथवा मानदंड से तुलना करके भी पाठ्यचर्या का मूल्यांकन उद्देश्यों की प्राप्ति हुए तो क्या किया जा सकता है। अब देखिए लिखा हुआ है जो मान यहाँ पे जो था ये लिखा है मानक और मानदंड से तुलना करके भी <clears throat> पाठ्यचर्या का मूल्यांकन उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु किया जा सकता है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हम फॉर्मेटिव और सुमेटिव एवोल्यूशन ऑफ करिकुलम में पढ़ते हैं कि जो हमारा पाठ्यचर्या निर्माणात्मक मूल्यांकन है, इससे अभिप्राय ये है कि जब पाठ्यचर्या का निर्माण अपनी प्रारंभिक अवस्था में हो तभी उसका मूल्यांकन कर उसमें सुधार किया जा सके। किसी भी पाठ्यचर्या का मूल्यांकन जब उसकी प्रभावशीलता, गुणवत्ता, वांछनीयता या उपयोगिता के बढ़ाने के लिए किया जाता है तो वह निर्माणात्मक मूल्यांकन कहलाता है। इंपॉर्टेंट है निर्माणात्मक मूल्यांकन, याद रख लिए। इसमें दो क्रियाएं सहायक करती हैं निर्माणात्मक मूल्यांकन जो है, पाठ्यचर्या के घटनों के चयन मतलब selection of components of curriculum और पाठ्यचर्या के अवयवों का संशोधन मतलब correction of parts of curriculum. ठीक, जो निर्माणात्मक मूल्यांकन है इसको दो स्तरों पर किया गया है, पाठ्यचर्या विकास प्रक्रिया स्तर, प्रक्रिया मूल्यांकन जिसको बोलते हैं, और पाठ्यचर्या क्रियान्वयन स्तर मतलब जिसको शिक्षार्थी का मूल्यांकन बोलते हैं। ठीक, अब प्रतिफल मूल्यांकन क्या होता है, इसमें जो प्रोडक्ट होता है मतलब एक पाठ्यचर्या का प्रतिफल मतलब प्रोडक्ट विद्यार्थी है जिसका निर्गत अधिगम आउटपुट लर्निंग उसके ज्ञान, कौशल अथवा अभिप्रतियों के रूप में है। पाठ्यचर्या के कार्यान्वयन के दौरान उसका सतत मूल्यांकन प्रतिफल का निर्माणकारी मूल्यांकन होगा। इस मूल्यांकन से प्राप्त सामग्री का सतत प्रयोग अधिगम अनुभवों के संशोधन हेतु किया जा सकता है ताकि पाठ्यक्रम के सभी उद्देश्यों को सभी विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किया जा सके। उद्देश्य की प्राप्ति के स्तर को निपुणता स्तर कहा जाता है। ठीक, सेवनटीन नंबर हमारा लास्ट लास्ट है लास्ट है, एक मिनट देख ली तो नहीं, एटीन अभी है इसके बाद। हाँ, सेवनटीन नंबर है अधिगमकर्ता का सतत और व्यापक मूल्यांकन, continuous and comprehensive evolution of learner. इसमें क्या है, जो अधिगम है, अधिगम एक समय की प्रक्रिया नहीं, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। अब ये तो बहुत ईजी है, ये तो आपको बता भी चुकी हूँ पहले मैं, ठीक है, क्योंकि शिक्षण अधिगम एक सतत प्रक्रिया है, हमारा आकलन और मूल्यांकन भी एक सतत प्रक्रिया होनी चाहिए, ना कि समय का कार्यक्रम। इस प्रकार का मूल्यांकन सतत और व्यापक मूल्यांकन सीसीई के नाम से जाना जाता है। सीसीई क्या है? अच्छा, सीसीई जो है ये है कॉम्प्रिहेंसिव कंटिन्यूअस एवोल्यूशन। ठीक, सतत का अर्थ अधिगम की कमियों का नियमित परीक्षण और विश्लेषण भी है तथा सुधारात्मक उपायों को लागू करना और अध्यापकों तथा विद्यार्थियों को उनका स्वयं का मूल्यांकन आदि करने के लिए पुनः परीक्षण और प्रतिपुष्ट मतलब फीडबैक करना है। अतः सतत मूल्यांकन बालक क्या जानता है, क्या नहीं जानता है, अधिगम परिस्थिति में क्या कठिनाइयां अनुभव करता है और अधिगम में उसकी क्या प्रगति है, जो शिक्षा का उद्देश्य है, इसको समझने का नियमित अवसर प्रदान होता है। इंपॉर्टेंट, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। ठीक है, जो व्यापक है, क्योंकि ये स्टेटमेंट लिख दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा किससे रिलेटेड है हमारा। जो व्यापक शब्द है ये शैक्षिक और सह शैक्षिक दोनों क्षेत्रों के विद्यार्थियों के विकास को इंगित करता है। विद्यालय का प्रकार केवल संज्ञानात्मक योग्यताओं का निर्माण करना मात्र नहीं है, वरन असंज्ञानात्मक मतलब नॉन कॉग्निटिव क्षमताओं का विकास करना भी है। जो शैक्षिक क्षेत्र है इसका संबंध बौद्धिक विकास है, जबकि सह शैक्षिक क्षेत्र में भौतिक विकास, सामाजिक व्यक्तिगत विशेषताओं का प्रसार, रुचियां, मनोवृत्तियां, मूल आदि वांछित हैं। जो स्टूडेंट्स हैं इनके विकास के सभी पक्षों का मूल्यांकन करने के लिए मूल्यांकन की बहुविध मतलब मल्टीपल मल्टीपल्स तकनीक जो होती है इनका प्रयोग किया जाता है, ये आवश्यकता में होती है। यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स लिखी हुई हैं जो हमारी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप एक बार पढ़ लीजिए सतत, क्योंकि देखिए अभी आगे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आएंगे, अभी इसी में बताऊंगी आपको किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सतत और व्यापक मूल्यांकन विद्यार्थियों का स्कूल आधारित मूल्यांकन है जिसमें विद्यार्थी के सभी पक्षों को शामिल किया जाता है, ठीक। सतत और व्यापक मूल्यांकन का सतत पक्ष मूल्यांकन की निरंतरता और आवर्तिता जो मतलब पीरियोडिसिटी होती है इस पर ध्यान देता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सतत का अर्थ है विद्यार्थियों का शिक्षा के प्रारंभ में मूल्यांकन, प्लेसमेंट एवोल्यूशन और शिक्षण प्रक्रिया की अवधि में मूल्यांकन मतलब संरचनात्मक मूल्यांकन करना, अनौपचारिक रूप में बहुविध तकनीकियों का मूल्यांकन के लिए प्रयोग करना, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। शैक्षिक क्षेत्र में आकलन अनौपचारिक और औपचारिक दोनों प्रकार से मूल्यांकन की बहुविध तकनीक का प्रयोग कर निरंतर और आवर्तित मतलब पीरियोडिक जो हमने आपको बताया पीरियोडिकली रूप में किया जाता है। नैदानिक मूल्यांकन यूनिट के अंत में किया जाता है। खराब निष्पादन का कारण कुछ यूनिटों में नैदानिक परीक्षणों के कारण इसके प्रयोग पर द्वारा ज्ञात हो जाता है। अब जो सतत और व्यापक मूल्यांकन है निरंतर और आवधिक मतलब पीरियोडिक मूल्यांकन का ध्यान रखता है। निरंतर का अर्थ है अध्यापक अध्यापन से पूर्व आकलन और अध्यापन की अवधि में मूल्यांकन मतलब संरचनात्मक मूल्यांकन, मूल्यांकन की बहुविध तकनीक का प्रयोग अनौपचारिक रूप से करना है। अब आवधिक का अर्थ निष्पादन का आकलन यूनिट के अंत में निरंतर करना है। योगात्मक मूल्यांकन जिसमें निकट संदर्भित परीक्षणों का प्रयोग होता है और मूल्यांकन की बहुविध तकनीक का प्रयोग होता है। अब शैक्षिक क्षेत्र का आकलन औपचारिक और अनौपचारिक होता है। निदानात्मक मूल्यांकन यूनिट के अंत में होता है और कुछ यूनिट में खराब निष्पादन निदान परीक्षणों के परीक्षणों द्वारा ज्ञात किया जाता है। अब इसमें क्या है, इसमें देखिए जो हमारा बेसिस ऑफ कंटिन्यूअस और कॉम्प्रिहेंसिव एवोल्यूशन लिखा है, इसमें क्या है, लिखित परीक्षा और बौद्धिक वाचिक परीक्षा, ये बस दोनों आपके पॉइंट याद रखने हैं। विद्यार्थियों के निष्पादन और ऋणात्मक टिप्पणी करने से रोकता है। विविध शिक्षण क्या है इसमें, विद्यार्थी द्वारा किया गया सत्रीय कार्य, ठीक है, इसमें ये चीज़, वैसे ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, हटाइए। अब देखिए इसमें क्या है कि सतत और व्यापक मूल्यांकन पर किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। लिखा है कि क्या सतत, एक मिनट, लिखा है कि क्या सतत और व्यापक मूल्यांकन का अर्थ बार बार परीक्षण और कार्य में है, मतलब कार्य है, तो इसको आप पढ़ लीजिए क्योंकि अभी मैं आपको यही बता चुकी हूँ। अब मेरी तो हिम्मत नहीं है भाई पढ़ने की, आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर फटाफट से इसको लिख लीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। वैसे आप यहाँ पे इसको पॉज करके भी देख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। फिर हमारा विद्यार्थियों को के स्ट्रेस को कम करने में जो सीसीई है, मतलब सीसीई का मतलब क्या, कॉम्प्रिहेंसिव एंड कंटिन्यूअस इवोल्यूशन, इसकी सहायता कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें अभी मैंने आपको बताई हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्या है कि विद्यार्थियों का निष्पादन सुधारने के लिए जो सी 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 ई है ये किस हिसाब से हेल्प करती है, ये भी आपको याद रखना है, ये भी मैंने आपको बताया है। और ऐसा देखा गया है कि कभी-कभी बाजार से प्रोडक्ट ला करके आकलन किए के लिए जमा कर दिए जाते हैं, इस प्रकार के अनु, अनुचित आचार के लिए कोई नियंत्रण है, तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख लीजिए, समझ आ जाएगी। ठीक, अब देखिए 18 नंबर है हमारा आज का लास्ट चैप्टर है, विद्यालय अनुभव इंटर्नशिप कार्यक्रम, क्षेत्रीय कार्य, पाठ्य विषय और पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आकलन। देखिए जो 18 नंबर चैप्टर है हमारा, इसमें इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ अभी लास्ट में जब आपको जब इस इसमें मैं आगे आपको बताऊंगी तो कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं उनके बारे में बताऊंगी। अभी स्टार्टिंग में इसमें क्या लिखा हुआ है, स्टार्टिंग में आपको इसमें बताया गया है जो हमारे इंटर्नशिप वगैरह होती है, इसमें सबसे पहले देखिए जो पाठ्यचर्या है इसका मूल्यांकन इस आधार पर भी किया जाना चाहिए कि अमुक पाठ्यचर्या द्वारा छात्रों को ऐसे अवसर दिए जाए जिसमें विद्यार्थी नई चीज़ों के आजमाएं, जैसे तोड़ मोड़ करें, गलतियाँ करें और अपनी गलतियों को स्वीकार स्वयं सुधारें। ठीक है, फिर पाठ्यचर्या का वर्तमान स्वरूप बच्चों को सार्थक अनुभव देने वाली और समाहित करने वाली शिक्षा प्रदान करने का है। बाल केंद्रित शिक्षा का अर्थ है बच्चों के अनुभवों और स्वरों के और उनकी सक्रिय सहभागिता को प्राथमिकता देना। ठीक, अब देखिए इसमें लिखा है कि अपने आप में एक सक्रिय और सामाजिक गतिविधि है, परंतु इसके विकास हेतु प्रायः बच्चों को विद्यालय अनुभवों से खुद हकीकत हेतु प्रोत्साहित नहीं किया जाता है। ठीक, फिर है कि इस दृष्टि से जो पाठ्यचर्या है इसमें विद्यालय अनुभवों का समावेश अत्यंत आवश्यक है ताकि शैक्षणिक जो सामग्री है ये और योजनाएं, मूल्यांकन और परीक्षा व्यवस्था में भी बदलाव लाया जा सके। इसके साथ ही जो पाठ्यचर्या है इसमें विद्यालय अनुभव के समाहित करने हेतु व्यक्तिगत व्यक्तिगत भिन्नताओं को भी ध्यान में रखा जाता है, क्योंकि हर छात्र शैक्षिक, सामाजिक और आर्थिक, शारीरिक और योग्यता की दृष्टि से दूसरे छात्र से भिन्न होता है। कोई जरूरी थोड़ी ना है कि सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो सिमिलर हों एक दूसरे के, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं स्टूडेंट्स, तो इस हिसाब से आप ये चीज़ें पढ़िएगा। इंटर्नशिप कार्यक्रम का मूल्यांकन मतलब कि जो हमारा एवोल्यूशन ऑफ इंटर्नशिप प्रोग्राम है वो क्या है। देखिए इंटर्न जो है इसका अंग्रेजी शब्द, जो इंटर्न एक अंग्रेजी शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है कैद। ठीक, ये शब्द प्रायः नया व्यवसाय और नौकरी आरंभ करने वाले उन कॉलेजों, विद्यालयों के छात्रों और युवकों के लिए प्रयोग किया जाता है जो भी नए नए इस क्षेत्र में उतरे हैं। ठीक, जो उतरते हैं नए नए क्षेत्र में उनके लिए इंटर्नशिप होती है। ठीक है, और प्रशिक्षण के साथ ही व्यवसाय आरंभ करने और कहीं कभी कभी का प्रशिक्षु भी कहा जाता है इसको, और ये क्रियाकलाप जो होती है इसी को हम इंटर्नशिप कहते हैं। ठीक है, अब इसमें नीचे लिखा हुआ है कि जो ये अवधि है इसमें इंटर्नशिप करने वाले छात्र को अपने समय का अधिक से अधिक भाग सीखने में लगाना चाहिए। जो इंटर्नशिप है इसकी अवधि कितनी हो सकती है, छः से बारह हफ्ते भी हो सकती है, सप्ताह भी हो सकती है और छः माह तक भी हो सकती है। याद रखेंगे इसका ड्यूरेशन इंपॉर्टेंट है। फिर ये जो इंटर्नशिप है इसके दौरान छात्र एक साप्ताहिक डायरी जर्नल तैयार करते हैं जिसमें उनके प्राप्त अनुभव की, की और जो दूरदृष्टि होती है उनका लेखा जोखा होता है। ठीक है, अब इसमें हम नीचे बढ़ते हैं, जो मैंने आपको बताया था, बताऊंगी आपको, इंपॉर्टेंट है ये जो लिखा हुआ है assessment of co curricular activities in curriculum, और फिर है importance of co curricular activities in curricular, ठीक है। इसमें क्या है पार्ट, इसको आप पूरा पढ़िएगा, ठीक है, कहीं से क्वेश्चन इसमें बन सकता है जरूर से। लिखा हुआ है कि पाठ्यांतर क्रियाओं का पाठ्यक्रम में उतना ही महत्व है जितना अन्य विषयों का। शिक्षा का लक्ष्य केवल तीन रुपए मतलब रीडिंग, राइटिंग और अर्थमेटिक, पढ़ना लिखना और गणित की शिक्षा देना नहीं है, अपितु सात रुपए reading, writing, arithmetic, right, responsibility, relationship और रिक्रिएशन। ये सात इसलिए लिखा क्योंकि ये सात पॉइंट्स लिखे हैं। सात रुपए मतलब ये सात point reading, writing, arithmetic, right, responsibility, relationship और रिक्रिएशन, इसकी शिक्षा देना है। ये शिक्षा तभी दी जा सकती है जबकि पाठ्यांतर क्रियाओं का स्कूल में उचित प्रबंध हो। वास्तव में जीवन की शिक्षा देने के लिए तो यह पाठ्यांतर क्रियाएं पाठ्यक्रम के अन्य विषयों से भी महत्वपूर्ण हैं। प्रत्येक विद्यालय क्रियाशील विद्यालय एक्टिविटी स्कूल होना चाहिए, ठीक। जो ऐसे ही विद्यालय जो होते हैं इसमें छात्रों को जीवन की शिक्षा एजुकेशन फॉर लाइफ मिल सकती है, ठीक, और उनकी जो मनोवैज्ञानिकता की आवश्यकताएं होती हैं वो पूरी हो सकती हैं और वो जनतंत्रवाद के लिए जो प्रशिक्षण है ये भी ले सकते हैं, ठीक। अब विद्यालय शिक्षा की विशिष्ट एजेंसी के रूप में किस हिसाब से, जो माध्यमिक शिक्षा आयोग 1952 टू 53 है, इसने क्या कहा, इसने कहा कि माध्यमिक विद्यालयों को छात्र में उचित मात्रा में नागरिक व्यवसायिक दक्षता और साथ ही चारित्रिक गुणों को लाने की जिम्मेदारी स्वयं लेनी चाहिए, जिससे वे राष्ट्रीय जीवन के सुधार में अपना योगदान निपुणतापूर्वक कर सकें, ठीक। फिर है कि विद्यालय शिक्षा की एक महत्वपूर्ण औपचारिक एजेंसी है, अनौपचारिक नहीं औपचारिक। अब नन क्या कह देते हैं, नन भी एक स्टेटमेंट दे दिए इसी लगे हाथ में कि हम भी दे देते हैं कि स्टेटमेंट भाई बच्चों के लिए थोड़ा टफ कर देते हैं, बच्चे वैसे भी इतना परेशान है और कर देते हैं। इन्होंने कहा कि एक राष्ट्र के विद्यालय, पता नहीं क्यों इन्होंने इन लोगों ने इतनी सारी स्टेटमेंट दे दिए, मैं भी परेशान हो जाती हूँ कि यार इतने स्टेटमेंट्स मुझे भी तो याद करना होता है, हाँ है ना, अच्छा सही बात कह रही हूँ ना, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। देखिए नन क्या कह दिए, नन ने बोल दिया कि एक राष्ट्र के विद्यालय इसके जीवन के अंग हैं जिनका प्रमुख कार्य आत्मिक शक्ति का एकीकरण, ऐतिहासिक निरंतरता का अनुसरण, भूतकाल की सफलताओं को प्राप्त करना और भविष्य की गारंटी है। विद्यालयों से ही राष्ट्र को अपने स्थायी स्रोतों से सचेत हो जाना चाहिए, जिससे उसने अपने जीवन की उत्तम गति के लिए हमेशा प्रेरणा की हो, ठीक। अब डॉक्टर जाकिर हुसैन भी आ जाते हैं और ये भी कह देते हैं कि हमारे सभी विद्यालय कार्य समुदाय हो, होंगे। इन शैक्षणिक संस्थाओं में इस, इससे रिलेटेड कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए हमको बड़ा बड़ा पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है। इस इन शैक्षणिक संस्थाओं में छात्रों को प्रयोग करने, खोज करने, कार्य करने, रहने की सुविधाएं प्राप्त होनी चाहिए, जहां कार्य चरित्र का निर्माण कर, करेगा, जहां रहना जीवन का निर्माण करेगा। सभी स्वस्थ कार्यों और अच्छे जीवन की तरह वे उन सहयोगी सामुदायिक घरों की तरह बन जाएंगे जो अपने आंतरिक स्व अनुशासन, स्व अनुभव और आपसी सहायता से सहयोग एवं आत्मबल की वृद्धि, उत्तरदायित्व की स्वीकार स्वीकार के कार्यों में लगे रहेंगे, ठीक है। तो ये जाकिर हुसैन जी ने कह दिया।
पाठ्यांतर क्रियाओं का वर्गीकरण हम क्लासिफिकेशन कर लेंगे को करिकुलर एक्टिविटीज़ का, किस हिसाब से शारीरिक विकास संबंधी क्रियाएं इसमें, साहित्यिक क्रियाओं की तरह से शैक्षिक क्रियाएं की जाती हैं, कला संबंधी क्रियाएं की जाती हैं। यहाँ पे एंड हो जाता है हमारा। और भी कई तरह की क्रियाएं की जाती हैं, शिल्प संबंधी क्रियाएं हैं, फुर्सत की गतिविधियां हैं, मतलब जैसे टिकटें इकट्ठा करना, सिक्के इकट्ठा करना, चित्र बनाना, फोटो खींचना, एल्बम तैयार करना। शिल्प संबंधी क्या होता है, काटना और रंगना, सिलाई, बांधना, बुनना, चिकन जोरी, बहुत सारी चीज़ें। मनोरंजन से रिलेटेड पिकनिक, पहाड़ों पर चढ़ना, वस्तुओं का एकत्रीकरण करना, नागरिक शिक्षा संबंधित इसमें क्या है, सहकारी समिति, बाल सभा, बहुत सारी ऐसी गतिविधियां हैं जिनसे रिलेटेड चीज़ें हैं। इसमें जो क्लासिफिकेशन है वो है। तो जी ये यहाँ पे एंड होता है आपका हमारा जो 18 चैप्टर्स थे, इसमें 24 टोटल है। अब आपको 6 आगे भी बता दूंगी, बस आपको पढ़ना ही पढ़ना है। बस स्टेटमेंट्स दे देते हैं सभी लोग और आप सभी हमारे अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स जो हैं वो परेशान हो जाते हैं। बताइए, गलत बात है ना। तो चलिए अपना ध्यान रखिए, फिर नेक्स्ट में मिलूंगी। Thank you so much. और वीडियो अच्छे से देखिएगा, पूरा देखिएगा, कन्फ्यूजन है बताइएगा, और कैसा लगता है वीडियो आप फटाफट से हमारे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। Okay, thank you, bye.